Hello friends, welcome back to GK Prince Academy. तो हम लोग डिस्कस कर रहे थे इस वीडियो के माध्यम से UPSSSC PET के Practice Set का, जो कि ghatna chakra के बुक के द्वारा टोह सीरीज जो निकाला गया था और इसमें 10 Practice Set है इस बुक में, ठीक है। तो उसी को पेट के इस जो है बुक को जो है हम लोग डिस्कस कर रहे थे। इसमें इसका पहला पार्ट जो है हो चुका है, जिसमें टोटल 3 Practice Set यानी 1, 2 एंड 3, ये 3 Practice Set पहले पार्ट में हो चुका है। आज के इस वीडियो में जो है हम देखेंगे 4 से लेकर टोटल 10 Practice Set, यानी कि इसमें टोटल 7 Practice Set इस पार्ट 2 में जो है समाहित होंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोग चैनल पर नए हैं और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ठीक है। तो पार्ट 1 देखिएगा क्योंकि उसमें 1, 2 एंड 3 Practice Set दिया गया है। फिर इसके बाद पार्ट 4 देखिएगा, ये पार्ट 2 देखिएगा जिसमें 4 से लेकर 10 तक जो है Practice Set होगा। तो चलिए Practice Set 4 को देखते हैं। पहला क्वेश्चन इसका दिया गया है, निम्नलिखित में से किसको चालकोलिथिक युग भी कहा जाता है, ठीक है। इसमें से बताना है कि किस युग को चालकोलिथिक युग कहा जाता है। तो इसमें अगर हम देखेंगे तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा ताम्र पाषाण युग जो है इसको चालकोलिथिक युग भी कहा जाता है। तो आंसर आपका इसमें सी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो आंसर आपका क्या हो जाएगा? सी पार्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हर्ष चरित्र नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखा गया या किसने लिखा? तो हर्ष चरित्र जो बुक है ये बाणभट्ट के द्वारा लिखा गया था। तो आंसर इसमें बी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। हर्ष चरित्र की रचना किसने किया था? बाणभट्ट ने किया था। और ये जो है वर्धन वंश के इतिहास का ये जो है प्रमुख स्रोत है, ठीक है। वर्धन वंश के इतिहास का क्या है ये प्रमुख स्रोत है। यहाँ से जो है वर्धन वंश के इतिहास के बारे में जानकारी मिलता है, ठीक है। तो आंसर आपका क्या हो जाएगा? बी पार्ट हो जाएगा। पानीपत के तीसरे युद्ध में निम्नलिखित किसी ने मराठों को हराया था? पानीपत का जो तीसरा युद्ध हुआ था उसमें किसके द्वारा जो है मराठों ने जो है हार पाई थी या किसने जो है मराठों को हराया था? तो राइट आंसर इसका हो जाएगा ए पार्ट, अफगानों ने, ठीक है। अफगानों के द्वारा जो है पानीपत का तीसरा युद्ध में मराठे हार गए थे। और ये युद्ध जो हुआ था तो 1761 ईस्वी में हुआ था, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा इसमें? ए पार्ट हो जाएगा। अहमद शाह अब्दाली जो कि अफगान था और मराठों के बीच हुआ था। मराठा सेना जो है इसका नेतृत्व सदाशिव राव भाऊ ने किया था और इस युद्ध में मराठे जो है बुरी तरह पराजित हुए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, 1857 की क्रांति सर्वप्रथम कहाँ से प्रारंभ हुआ? तो 1857 की क्रांति जो है ये प्रारंभ हुआ था मेरठ से। आंसर सी पार्ट हो जाएगा। कब हुआ था? 10 मई 1857 को जो है मेरठ से जो है ये क्रांति सर्वप्रथम प्रारंभ हुआ था।
स्तंभरारी बंदोबस्त किसने लागू किया? तो स्तंभरारी बंदोबस्त जो है ये लागू किया गया था लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा। आंसर सी पार्ट हो जाएगा। ठीक है, 1793 ईस्वी, ये भी याद रखिएगा। इस सन में जो 1793 ईस्वी में स्तंभरारी बंदोबस्त या फिर स्थायी बंदोबस्त, ठीक है, या फिर इसे जागीरदारी या फिर मालगुजारी एवं बीसवेदारी आदि आदि के नामों से इसको जानते हैं। निम्न महापुरुषों में से कौन भारतीय जागृत का जनक कहलाता है इनमें से? तो इनमें से जो है राजा राम मोहन राय को भारतीय जागृत का जनक कहा जाता है। आंसर बी पार्ट हो जाएगा। ठीक है, इन्हें भारतीय पुनर्जागरण का पिता, भारतीय राष्ट्रवाद का पैगंबर, अतीत और भविष्य के मध्य सेतु, भारतीय राष्ट्रवाद का जनक, आधुनिक भारत का पिता, प्रथम आधुनिक पुरुष, युगदूत आदि के नामों से इन्हें कहा जाता है। ठीक है, भारत नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी ने 1930 में सविनय अवज्ञा आंदोलन यह कहाँ से प्रारंभ किया था? तो सविनय अवज्ञा आंदोलन जो है ये दांडी से प्रारंभ किया था। आंसर बी पार्ट हो जाएगा। ठीक है, 1930 को साबरमती आश्रम से 80 सहयोगियों के साथ पैदल चलकर 24 दिनों में 390 किलोमीटर की यात्रा तय करके दांडी, जो कि गुजरात का एक शहर स्थान का नाम है और गुजरात के नवसारी जिले में स्थित है दांडी, तो वहाँ पर पहुँचे और 6 अप्रैल 1930 को उन्होंने नमक कानून भंग कर सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ किया। ठीक है, 1904 में क्रांतिकारी संगठन अभिनव भारत संगठित किया गया था, किसके द्वारा और संगठित किया था, कहाँ पर संगठित किया गया था, यह पूछा गया। ठीक है, जो अभिनव भारत एक कार्यक्रम संगठन है, क्रांतिकारी संगठन, ये कहाँ पर संगठित किया गया था? तो ये किया गया था महाराष्ट्र में। किसके द्वारा किया गया था? तो ये किया गया था VD Savarkar के द्वारा। ठीक है, निम्नलिखित में से किस एक ने सुभाष चंद्र बोस को देश नायक कहा था? इसमें से तो देश नायक सुभाष चंद्र बोस को सर्वप्रथम कहा गया था रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा। आंसर इसका सी पार्ट हो जाएगा, रविंद्रनाथ टैगोर। निम्नांकित में से किस एक्ट के द्वारा भारत के गवर्नर जनरल को अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्रदान किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा B part, Indian council act 1861 के द्वारा भारत का गवर्नर जनरल अध्यादेश जारी कर सकता है। ठीक है, विश्व का सबसे ऊंचा शिखर पर्वत यह कहाँ पर स्थित है? तो सबसे ऊंचा पर्वत शिखर जो है विश्व का पूछा गया है, तो राइट आंसर इसमें सी पार्ट हो जाएगा, नेपाल। ठीक है, माउंट एवरेस्ट है उसका नाम है और जिसकी ऊंचाई कितनी है? 8848.86 मीटर। ये लेटेस्ट ऊंचाई है माउंट एवरेस्ट की, जो कि सबसे ऊंचा शिखर जो है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस ग्रह के चारों ओर वलय हैं? वलय जो है किस ग्रह के चारों ओर है? तो शनि ग्रह के चारों ओर वलय विद्यमान है, तो आंसर डी पार्ट हो जाएगा। तमिलनाडु में जाड़ों में वर्षा क्यों होता है? तमिलनाडु में जाड़ों में वर्षा क्यों होता है इसलिए पूछा गया है, तो क्योंकि ये उत्तरी पूर्वी मानसून से होता है, तो आंसर इसका ए पार्ट हो जाएगा। ठीक है, और इसका कारण क्या होता है? तो लौटती हुई मानसून की पवनें होती हैं जो उत्तर पूर्वी दिशा से जो है उत्तर पूर्वी दिशा में चलती हैं और बंगाल की खाड़ी से जो है नमी प्राप्त कर लेती हैं और फिर इसके बाद जो है वर्षा करती हैं। तो आंसर इसका ए पार्ट हो जाएगा। नर्मदा की ओर बहने वाली नदी कौन सी है? यानी नर्मदा जो है डैश, यहाँ पे भरना है कि नर्मदा किसकी ओर बहने वाली नदी है। तो नर्मदा नदी जो है ये बहती है पश्चिम की ओर, ठीक है, पश्चिम की ओर जो है नर्मदा नदी क्या करती है, प्रवाहित होती है। जैसे ये इंडिया हो गया तो ये जो है ये उत्तर क्षेत्र है और ये पूरब है, ये है दक्षिण क्षेत्र और ये है पश्चिम क्षेत्र। तो नर्मदा नदी जो है ये पश्चिम की ओर ऐसे बहती है और अरब सागर में गिरती है यहाँ पर। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सी पार्ट, पश्चिम की ओर, ठीक है। भारत की वन स्थिति रिपोर्ट 2021 के अनुसार देश में कुल वनावरण क्षेत्र कितना है? तो 2021 का लेटेस्ट डाटा पूछा गया है, लेटेस्ट डाटा आगे आ भी गया है। तो 2021 के अनुसार 21.71% जो है कुल वनावरण क्षेत्र है। तो आंसर आपका क्या हो जाएगा इसमें? ए पार्ट हो जाएगा, ठीक है। भारतीय आर्थिक सीमा डैश प्रकाशित करता है, भारतीय आर्थिक समीक्षा कौन प्रकाशित करता है? तो यह प्रकाशित किया जाता है वित्त मंत्रालय के द्वारा। वित्त मंत्री इसमें कौन है वर्तमान में? तो श्रीमती निर्मला सीतारमण है। तो आंसर आपका इसमें बी पार्ट हो जाएगा। वित्तीय वर्ष 2020-21 के अनुसार भारत का सबसे बड़ा मक्का उत्पादक राज्य कौन सा था? तो 2020-21 के अनुसार सबसे बड़ा मक्का उत्पादक क्षेत्र जो था, राज्य जो था वो था कर्नाटक, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा? डी बी पार्ट हो जाएगा। जीएसटी क्या है? जीएसटी के बारे में पूछा गया, ये क्या है? तो जीएसटी जो है इसका फुल फॉर्म है गुड्स एंड सर्विस टैक्स। ये एक प्रकार का टैक्स है और किस प्रकार का है? ये एक अप्रत्यक्ष टैक्स है, यानी कि इनडायरेक्ट टैक्स है या अप्रत्यक्ष कर है। तो आंसर इसका बी पार्ट हो जाएगा। नीति आयोग के अध्यक्ष निम्नलिखित में से कौन है? तो नीति आयोग के अध्यक्ष हैं नरेंद्र मोदी, ठीक है। भारत का प्रधानमंत्री नीति आयोग का अध्यक्ष होता है, तो इस समय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, तो वही हो जाएंगे। भारतीय रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण किस वर्ष किया गया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 1949, ठीक है। 1949 में जो है आरबीआई की क्या किया गया था? राष्ट्रीयकरण किया गया था। इसकी स्थापना कब किया गया था? तो 1 अप्रैल 1935 को इसका स्थापना किया गया था, ठीक है। कब किया गया था? 1 अप्रैल 1935 को। तो आपका आंसर इसमें बी पार्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस कब मनाया जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस, तो राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस 24 अप्रैल को मनाते हैं। आंसर डी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। लोकसभा के अध्यक्ष को कैसे हटाया जा सकता है? तो ऑप्शन के अनुसार अगर देखेंगे तो लोकसभा के सभी सदस्यों के बहुमत से पारित संकल्प के द्वारा जो है हटाया जा सकता है। तो आंसर बी पार्ट हो जाएगा, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? इनमें से सही सुमेलित इसमें से कौन सा नहीं, यानी कि कौन सा गलत ऑप्शन है ये बताना है। तो देखिए डी पार्ट जो दिया गया अनुच्छेद 48 कार्यपालिका से न्यायपालिका का पृथक्करण जो दिया गया है ये गलत है, बाकी सारे सही हैं, ठीक है। 39A में दिया गया समान न्याय और निःशुल्क विधिक सहायता, अनुच्छेद 40 में जो दिया गया ग्राम पंचायतों का संगठन और अनुच्छेद 44 में समान नागरिक संहिता दिया गया, तीनों सही हैं। अनुच्छेद 48 वाला गलत है। अनुच्छेद 48 में जो है वो है कृषि और पशुपालन का संगठन, ठीक है। और ये जो है कार्यपालिका से न्यायपालिका का पृथक्करण है, ये आर्टिकल 50 में दिया गया है, ठीक है, 50 में ये दिया गया है। केंद्र राज्य संबंध किस अनुसूची में दिया गया है? केंद्र राज्य संबंध की बात कर रहा है तो 7वीं अनुसूची हो जाएगा, आंसर ए पार्ट हो जाएगा, ठीक है। किस लोकसभा का कोरम कुल सदस्य संख्या का कितना होता है? तो लोकसभा का जो कोरम होता है वो कुल सदस्य संख्या का 1/10 होता है, आंसर डी पार्ट हो जाएगा। यदि एक बर्तन में तैरती हुई बर्फ पिघलती है तो उस बर्तन में पानी का स्तर कितना बढ़ता है या कितना घटता है ये बताना है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा बी पार्ट, कोई परिवर्तन नहीं होता, ठीक है। तैरती हुई बर्फ अगर पिघलती है तो उसमें कोई परिवर्तन नहीं होता, तो आंसर इसका बी पार्ट हो जाएगा। सोल्डर जो है किन दो धातुओं से मिलकर बना जो मिश्र धातु है? तो सोल्डर जो है वो टिन और सीसा के मिश्रण से बनता है, तो आंसर इसमें डी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। और इसमें बताना है, भरना है कि उष्मा का सबसे अच्छा चालक कौन है? तो उष्मा का सबसे अच्छा चालक जो होता है वो तांबी और सॉरी चांदी और तांबा उष्मा का सबसे अच्छे चालक हैं, ठीक है। तो इसमें देखिए चांदी दिया गया है तो आंसर इसमें सी पार्ट हो जाएगा। अगर तांबा भी दिया होता तो तांबा भी राइट आंसर है, ठीक है। और इसके बाद पारा और जो सीसा दिया गया है ये क्या है? ये उष्मा का कुचालक है। निम्नलिखित में से किसको जो है कोशिका का शक्ति ग्राह कहा जाता है? कोशिका का शक्ति ग्राह जो है कहा जाता है वो माइटोकॉन्ड्रिया को कहा जाता है, तो आंसर क्या हो जाएगा इसमें बी पार्ट। सी सूत्र कणिका इसमें हिंदी नाम दिया गया है, इसको इंग्लिश में माइटोकॉन्ड्रिया कहते हैं, ये याद रखिएगा माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक है। स्कर्वी एक प्रकार की बीमारी जो गंभीर और स्थायी कमी के कारण होता है और कौन सी विटामिन की कमी के कारण होता है? तो स्कर्वी जो बीमारी है विटामिन सी की कमी के कारण होता है, तो आंसर सी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। इसका आप लोग मैथ का हम दे देंगे, इसका पीडीएफ आप लोग देख लीजिएगा, हम इसमें केवल जीएस के पार्ट को देख रहे हैं। तो इसमें अगर हम अगला क्वेश्चन अगर देखते हैं तो हिंदी के है, निम्नलिखित विलोम युग्मों में से एक शब्द युग्म शुद्ध नहीं है, इनमें से कौन सा जो है विलोम शब्द युग्म इसमें से शुद्ध नहीं है? तो राइट आंसर देखेंगे तो डी पार्ट हो जाएगा। नूतन और सनातन जो दिया गया है ये गलत है, बाकी सारे सही हैं। आयात का विलोम निर्यात होता है, पाप का विलोम पुण्य होता है, बुद्ध का विलोम बद्ध का विलोम मुक्त होता है, जबकि नूतन का जो है सनातन विलोम नहीं होता। नूतन जो है, नूतन का विलोम क्या होता है? पुरातन, ठीक है। नूतन मीन्स नया, पुरातन मीन्स पुराना।
नेक्स्ट क्वेश्चन, जिसका कोई शत्रु पैदा ही ना हुआ हो वाक्यांश के लिए एक शब्द में क्या कहेंगे? तो उसको कहा जाता है अजात शत्रु, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा? ए पार्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द जो है सूर्य का पर्यायवाची नहीं है? इनमें से सूर्य का पर्यायवाची प्रभाकर, विभाकर, दिनकर, दिनेश, इसमें से बताना है कौन सा जो है सूर्य का पर्यायवाची नहीं होता है। तो इनमें से जो विभाकर दिया गया है ये नहीं होता, ये किसका पर्यायवाची है? ये चंद्रमा का पर्यायवाची है, ठीक है। चंद्रमा का पर्यायवाची विभाकर होता है। तो आंसर आपका बी पार्ट हो जाएगा। निम्न में से पुल्लिंग शब्द इसमें से बताना है, तो इसमें से अगर देखा जाएगा तो पहिया जो है शब्द वो पुल्लिंग है, बाकी पखावज, लिखावट और मझदार ये सब पुल्लिंग नहीं है, ये स्त्रीलिंग है, ठीक है। निष्कपट का संधि विच्छेद बताना है, तो निष्कपट का संधि विच्छेद होता है निह प्लस कपट, यानी कि आंसर आपका ए पार्ट हो जाएगा, निह प्लस कपट। और ये जो है विसर्ग संधि का उदाहरण है, ठीक है, विसर्ग संधि का उदाहरण है। इसके बाद एक पैसेज दिया गया, पैसेज से क्वेश्चन का आंसर देना है। अब क्वेश्चन हम देखते हैं, what was sacrificed to keep the play in English, इसमें बताना है इसका आंसर क्या हो जाएगा। अब जब आप इसमें पैसेज पढ़ेंगे तो इसमें पैसेज के उपरांत एक ज्ञात होगा कि गौतम बुद्ध के जीवन से संबंधित जो कहानियाँ और कई फिल्म और नाटकों के माध्यम से दर्शाया गया है, परंतु the way across नामक एक संगीतमय नाटक जिसकी विशेषता के साथ अद्वितीय माना जाता है वो है कि इसका ग्रामीण क्षेत्रों पर ध्यान केंद्रित करना, नाटक के व्यापक स्तर पर पहुंच बढ़ाने के लिए जो है इसमें विद्यमान जो मूल तत्व हैं उसका अंग्रेजी अनुवाद के लिए बलिदान देना पड़ा। अतः विकल्प इसमें जो है डी पार्ट हो जाएगा, a bit of native essence, ठीक है, एसेंस, ये जो है इसके सही रूप से आंसर हो जाएगा डी पार्ट। अगला क्वेश्चन है, what was unique about the play the way across, इसका जो है यूनिक बताना है क्या होगा। तो इसके अगर हम पढ़ेंगे गद्यांश पढ़ेंगे जो दिया गया पैसेज, तो the way across की विशेषता है रीजनल फोकस, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा इसमें B part, regional focus. Kiran Kumar played a role of the, Kiran Kumar किसका प्ले कर रहा था रोल ये बताना है। तो पैसेज के अनुसार किरण कुमार जो है एक अपशब्द यानी सापग्रस्त यानी कि ब्राह्मण बाबरी का चरित्र या पात्र रोल निभाया था। तो इसमें अगर हम देखेंगे तो क्या हो जाएगा, कर्स्ड ब्राह्मण बावरी, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा, कर्स्ड ब्राह्मण बावरी, कर्स्ड मीन्स अपशब्द, अभिशप्त या फिर सापग्रस्त, तो उसको कर्स्ड कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, give synonyms for following word, यानी कि सिनोनिम्स मीन्स पर्यायवाची बताना है सेलिब्रेट का, ठीक है। सेलिब्रेट का पर्यायवाची, सेलिब्रेट मीन्स होता है सराहना, प्रशंसा करना, कीर्तिगान करना या फिर गुणगान करना, सेलिब्रेट का ये अर्थ होता है। अब इसका पर्यायवाची के शब्द में इसमें से देखेंगे तो ऑनर जो इसका सही रूप से आता है पर्यायवाची यानी कि सिनोनिम्स आता है। ऑनर मीन्स होता है सम्मान करना, जो करना, सम्मानित करना, ये सब होता है ऑनर का अर्थ, ठीक है। तो आंसर आपका क्या हो जाएगा, डी पार्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है एंटोनिम्स बताना है। एंटोनिम्स मीन्स विलोम शब्द। एब्सोल्यूट का विलोम शब्द क्या होगा? तो एब्सोल्यूट का विलोम शब्द होता है, एब्सोल्यूट मीन्स क्या होता है? एब्सोल्यूट मीन्स शुद्ध, स्वाधीन या फिर नित्य या फिर असीम, ये सब सारे स्वतंत्र, ये सब एब्सोल्यूट का जो है अर्थ होता है। अब इसके विपरीत यानी कि विलोम शब्द अगर देखेंगे तो इनमें से लिमिटेड इसका विलोम हो जाएगा, ठीक है। लिमिटेड मीन्स परिमित या सीमित, तो आंसर क्या हो जाएगा, ए पार्ट हो जाएगा। निम्नलिखित संबंधित शब्द का चयन करना इनमें से, जैसे कि कीट विज्ञान का संबंध कीटों से है तो जीवाश्म का अध्ययन का संबंध किससे होगा ये बताना है, ठीक है। तो इसके आंसर की अगर हम बात करेंगे तो जिस प्रकार कीट विज्ञान यानी कि एंटोमोलॉजी इसको इंग्लिश में कहते हैं, इनका संबंध जो है कीटों से है यानी कि कीटों का अध्ययन किया जाता है। उसी प्रकार पैलिएंटोलॉजी यानी कि जीवाश्म अध्ययन के अंतर्गत फॉसिल्स यानी कि जीवाश्म का अध्ययन किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन जो है ये रीजनिंग से है, तो आप इसमें इसको हम देखेंगे तो आप लोग कर लीजिएगा। इसका आंसर आपका हो जाएगा डी पार्ट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये भी इंग्लिश से। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न, चार शब्द दिए गए उनमें से तीन किसी ना किसी तरह समान है और एक असमान। असमान शब्द को हमें इसमें जो है चयन करना। अभाव, समृद्ध, दरिद्रता और कंगाली, इनमें से कौन एक असमान है इनमें से? तो अगर हम देखेंगे तो कंगाली, दरिद्रता और अभाव ये तीनों लगभग एक ही समान की प्रवृत्ति के शब्द हैं, लेकिन समृद्ध जो है इसके अलग है। तो आंसर आपका इसमें बी पार्ट हो जाएगा, समृद्ध, ठीक है। मार्च 2022 में भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर ने कहा रिजर्व बैंक इनोवेशन हब का उद्घाटन किया, यानी कि कहाँ पर किया है इन रिजर्व बैंक इनोवेशन हब का उद्घाटन? तो ये उद्घाटन किया गया है कहाँ पर? शक्तिकांत दास जो इस समय आरबीआई के गवर्नर हैं, उन्होंने इसको बंगलुरु में इसका जो है हब का उद्घाटन किया है मार्च 2022 में। तो आंसर सी पार्ट हो जाएगा। मार्च 2022 में बाजार पूंजीकरण के संदर्भ में कौन सा देश विश्व का पांचवा सबसे बड़ा शेयर बाजार बन गया है? तो इसमें से अगर देखेंगे तो भारत जो है बाजार पूंजीकरण के संदर्भ में विश्व का जो है पांचवा सबसे बड़ा शेयर बाजार बन गया है मार्च 2022 में। तो आंसर इसमें बी पार्ट हो जाएगा, भारत। भारत से आगे अगर हम देखेंगे तो अमेरिका, चीन, जापान और हांगकांग का शेयर बाजार है। अगला प्रश्न है, महिलाओं के पूर्ण स्वामित्व वाले देश के पहले औद्योगिक पार्क की स्थापना कहाँ पर किया गया? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो महिलाओं के पूर्ण स्वामित्व वाले देश के पहले औद्योगिक पार्क की स्थापना हैदराबाद में किया गया, ठीक है। हैदराबाद कहाँ पर है? तेलंगाना में। तो आंसर आपका इसमें क्या हो जाएगा? डी पार्ट हो जाएगा। अप्रैल 2022 में जारी 36वीं वार्षिक फोर्ब्स अरबपतियों की सूची में 2022 में मुकेश अंबानी किस स्थान पर हैं? तो इसके अगर हम आंसर की बात करेंगे तो 36वीं जो वार्षिक फोर्ब्स अरबपतियों की सूची जारी की गई है उसमें मुकेश अंबानी जो है अपनी कुल संपत्ति के साथ 10वें स्थान पर है। आंसर बी पार्ट हो जाएगा, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनवरी 2022 में इसरो के किस संचार उपग्रह को सेवा मुक्त कर दिया गया? इसरो का जो संचार उपग्रह है उसका क्या नाम था जिसको जनवरी 2022 में सेवा मुक्त कर दिया गया? तो वो है इनसैट 4B, ठीक है। क्या नाम था? इनसैट 4B। ये जो है DTH और अन्य संचार सेवाएं प्रदान करने के उद्देश्य से इसको 2007 में जो है फ्रेंच गुयाना से लॉन्च किया गया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की पहली स्टील स्लैग रोड किस शहर में बनाई गई है? भारत की जो पहली स्टील स्लैग रोड बनी है वो किस शहर में बनाया गया? तो हजीरा औद्योगिक क्षेत्र सूरत गुजरात में बनाया गया, ठीक है, सूरत गुजरात में बनाया गया। तो आंसर इसका क्या हो जाएगा? सी पार्ट हो जाएगा। देश के पहले सी वीड पार्क की स्थापना किस राज्य में किया जाएगा? तो पहला सी वीड पार्क की स्थापना जो है सी वीड पार्क की स्थापना तमिलनाडु में किया जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जून 2022 में कौन देश भांग की खेती को वैध करार देने वाला पहला एशियाई देश बन गया है? तो ये जो है थाईलैंड, इसका आंसर हो जाएगा। थाईलैंड ने जो है भांग की खेती को वैध करार दिया है। भारत के पहले विश्व शांति केंद्र की स्थापना किस शहर में की जाएगी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा असम अहिंसा विश्व भारतीय संगठन के द्वारा भारत के पहले विश्व शांति केंद्र की स्थापना गुरुग्राम में किया जाता है, जो कि हरियाणा में है, ठीक है। मई 2022 में किस राज्य में ई अधिगम योजना शुरुआत किया गया? तो यह शुरुआत किया गया हरियाणा में। इसका राइट आंसर बी पार्ट हो जाएगा, हरियाणा। फिनलैंड की राजधानी क्या है? फिनलैंड की राजधानी पूछा है तो फिनलैंड की राजधानी हेलसिंकी होता है। आंसर बी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सही रूप से मेल खाता है इनमें से? तो देखिए अगर हम देखेंगे तो कथक जो दिया गया है ये केरल जो दिया गया है ये गलत है। कथक जो है ये यूपी का शास्त्रीय नृत्य है, ठीक है। कुचिपुड़ी जो दिया गया है ये कहाँ का, ये भी गलत है। कुचिपुड़ी जो है ये आंध्र प्रदेश का ये शास्त्रीय नृत्य है। भरतनाट्यम जो दिया गया तमिलनाडु का, यही सही हो जाएगा, सही रूप से मेल खाता है, ठीक। कथकली जो दिया गया है उत्तर प्रदेश, ये भी गलत है। कथकली जो है ये केरला का है, ठीक है। केरला का जो है कथकली शास्त्रीय नृत्य है। तो इस तरीके से आंसर आपका इसमें सी पार्ट हो जाएगा। विश्व खाद्य कार्यक्रम संयुक्त राष्ट्र की खाद्य सहायता शाखा, इसका मुख्यालय कहाँ पर है? तो मुख्यालय की बात करेंगे तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? विश्व स्वास्थ्य कार्यक्रम यानी WFP का मुख्यालय है रोम, इटली में, ठीक है, इटली के रोम में है। गुदई महाराज कौन सा वाद्य यंत्र बजाते थे? तो गुदई महाराज जो है ये बनारस घराने से ताल्लुक़ रखते थे और ये जो है तबला वादक थे। तो आंसर इसका ए पार्ट हो जाएगा, तबला वादक, ठीक है। इनका नाम था, ओरिजिनल नाम था समता प्रसाद, ठीक है, बाद में नहीं गुदई नाम महाराज के नाम से जाना जाने लगा। साहित्य में नोबेल पुरस्कार पाने वाले प्रथम भारतीय का नाम क्या है? तो साहित्य में प्रथम भारतीय जो थे वो थे Rabindranath Tagore. Answer A part हो जाएगा, ठीक है। इन्हें जो है प्रथम नोबेल पुरस्कार साहित्य में प्रथम भारतीय बने थे, मिला था। इन्हें जो इनकी पुस्तक थी, काव्य थी गीतांजलि, उसके लिए दिया गया था। बांधों को आधुनिक भारत का मंदिर, ये किसके द्वारा कहा गया था? तो ये कहा गया था पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा। आंसर ए पार्ट हो जाएगा। जून 2022 में आयोजित टेनिस ग्रैंड स्लैम प्रतियोगिता फ्रेंच ओपन 2022 के पुरुष एकल का खिताब किसके द्वारा जीता गया है? तो ये जीता गया है राफेल नडाल।
ठीक है, आंसर क्या हो जाएगा? Rafael Nadal. Next question, पुस्तक दिया गया है mind master winning lessons from a champion's life के लेखक कौन है? तो इसके लेखक हैं भारतीय शतरंज खिलाड़ी विश्वनाथ आनंद। तो आंसर आपका इसमें डी पार्ट हो जाएगा, विश्वनाथ आनंद। ठीक है, अप्रैल 2022 में पहला लता और दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? तो यह प्रदान किया गया नरेंद्र मोदी को। आंसर बी पार्ट हो जाएगा। ठीक है, मई 2022 में संपन्न हुई इंडियन प्रीमियर लीग के 15वें संस्करण का खिताब किसके द्वारा जीता गया? तो ये जीता गया है गुजरात टाइटंस के द्वारा। जी मई 2022 में जो हुआ है आईपीएल का 15वां संस्करण था और ये कहाँ पर हुआ फाइनल? अहमदाबाद स्टेडियम में गुजरात में खेला गया, जिसमें गुजरात टाइटन जीता है राजस्थान रॉयल्स को 7 विकेट से हराकर। तो आंसर इसमें बी पार्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न जो दिया गया है वो आपका पैराग्राफ से होगा, पैराग्राफ को पढ़िएगा। हम लोग क्वेश्चन का आंसर देखते हैं। ऋतु को कैसी आवाज़ें सुनाई दी? अब इस <clears throat> पैसेज के अनुसार हमें बताना है। तो ऋतु को जो है लड़ने झगड़ने की आवाज़ सुनाई दी, तो आंसर इसमें <clears throat> ए पार्ट हो जाएगा। ठीक है, महारी किसे कहा जाता था या किसे कहा जाता है? इस आप पैसेज के अनुसार महारी जो है काम वाली को कहा जाता है, तो आंसर सी पार्ट हो जाएगा। ठीक है, ऋतु का मन घृणा से भर गया, क्यों भर गया? तो आप पैसेज जब पढ़ेंगे, पैराग्राफ जब पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि क्योंकि सीढ़ियों पर क्या था, कचरा फैल गया था। तो आंसर ए पार्ट हो जाएगा। अनुच्छेद में घृणा का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? घृणा का पर्यायवाची शब्द वितृष्णा होता है, विरति होता है। ठीक है, वितृष्णा, विरति, तिरस्कार है, जुगुप्सा, हिकार, ये सब होता है। तो आंसर इसमें डी पार्ट हो जाएगा, वितृष्णा। अनुच्छेद का संदेश क्या है? तो अनुच्छेद के संदेश की बात करेंगे तो स्वच्छता सबका कर्तव्य, जब आप पढ़ेंगे तो इसका संदेश यही निकलेगा। अगला प्रश्न भी गद्यांश दिया गया है, गद्यांश को पढ़िएगा। हम क्वेश्चन देखते हैं। स्वार्थ को ताक पर रखकर जीते हैं, कौन लोग जीते हैं? स्वार्थ को ताक पर रखकर जो है किसान ही केवल ऐसा जीव है जो स्वार्थ को ताक पर रखकर जीता है। ठीक है, किसान अपने सुख दुख को कब भूल जाता है? किसान अपने सुख दुख को, किसान अपनी फसल काट लेने पर सुख दुख को भूल जाता है। तो आंसर सी पार्ट हो जाएगा। किसान से बना जो है किसानी शब्द क्या है? किसानी शब्द की बात करेंगे तो इसमें ई प्रत्यय लगाया गया है और ये जो है भाववाचक संज्ञा किसानी बन गया है। तो आंसर इसमें क्या हो जाएगा? एक संज्ञा है। ठीक है, भाववाचक संज्ञा। लेखक खेती के साथ साथ लिखने का काम भी क्यों कर रहा है? तो लेखक को जो है खेती के साथ लिखने का काम भी कर रहा है, जिससे किसान को कोई हीन न समझे। ठीक है, किसान को क्या हीन न समझे, तो आंसर डी पार्ट हो जाएगा। लेखक को दिसंबर से विशेष लगाव है क्यों लगाव है? तो लेखक को दिसंबर से विशेष इसलिए लगाव है क्योंकि कोमल धूप से अच्छी लगती है, कोमल धूप उसे अच्छी लगती है। तो आंसर बी पार्ट हो जाएगा। अब 80 के बाद टोटल जो लास्ट के 20 क्वेश्चन हैं वो हैं मैथ के, तो इसका पीडीएफ मैं gk prince academy के चैनल के नाम से दे दूंगा Telegram channel पर, तो वहां से आप उसको डाउनलोड करके देख लीजिएगा। ठीक है।
तो अब हम बात करेंगे Practice Set नंबर 5 की, और इसमें पहला क्वेश्चन देखते हैं, सौर मंदिर भारत के किस राज्य में स्थित है? तो सौर मंदिर जो है भारत के तमिलनाडु राज्य में स्थित है। आंसर इसका बी पार्ट हो जाएगा। ठीक है, तमिलनाडु के महाबलीपुरम में स्थित है। 7वीं शताब्दी में जो है पल्लव शासक नरसिंह वर्मन द्वितीय के द्वारा जो है सौर मंदिर का निर्माण द्रविड़ वास्तुकला का सुंदर उदाहरण है। ठीक है, कंटक शोधन नामक न्यायालय का प्रचलन किस साम्राज्य में था? तो ये जो है प्रचलन मौर्य साम्राज्य में था। आंसर इसका डी पार्ट हो जाएगा, मौर्य साम्राज्य। ठीक है, कंटक शोधन जो है फौजदारी न्यायालय और धर्मस्थलीय दीवानी न्यायालय था। तो इस तरीके से इसमें आंसर डी पार्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा वेद सबसे पुराना है इनमें से? तो सबसे पुराना वेद जो है वह ऋग्वेद है। आंसर सी पार्ट हो जाएगा। हड़प्पा सभ्यता की प्रसिद्ध नर्तकी की मूर्ति किस पदार्थ के उपयोग करके बनाई गई थी? तो ये जो है इस पदार्थ जो किया गया था उपयोग उसका वो था कांसा। ठीक है, कांसा का प्रयोग करके वो मूर्ति बनाई गई थी। वास्को डिगामा किस वर्ष कालीकट में आया था? इसको कोझिकोड कहा जाता है। तो कालीकट वास्को डिगामा किस वर्ष आया था, ये क्वेश्चन है। तो कालीकट ये आया था 1498 ईस्वी में। ठीक है, तो आंसर डी पार्ट हो जाएगा। 1857 के विद्रोह को भारत के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम की संज्ञा किसके द्वारा प्रदान किया गया था? तो ये कहा गया है BD Savarkar के द्वारा। आंसर डी पार्ट हो जाएगा। ठीक है, निम्न में से किसने जो है लंदन में विलियम हर्ट कर्जन वाइली की हत्या की थी? तो ये किया गया था मदन लाल ढींगरा के द्वारा। आंसर ए पार्ट हो जाएगा। ठीक है, मदन लाल ढींगरा ने जो है 1909 में, मदन लाल ढींगरा ने 1909 में जो है ये लंदन में विलियम हर्ट कर्जन काइली की जो है वाइली की जो है हत्या कर दी और इस हत्या के आरोप में उन्हें कोर्ट के आदेश के बाद 17 अगस्त 1909 को लंदन के पेंटन विले जेल में जो है फांसी दे दी गई थी। ठीक है, जलियांवाला बाग नरसंहार के बाद किसी ने अपनी नाइटहुड की उपाधि लौटा दी? तो नाइटहुड की उपाधि जो मिली थी वो थे रविंद्रनाथ टैगोर, और उन्होंने जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद लौटा दी थी। गांधी इरविन समझौता किस वर्ष हुआ था? तो गांधी इरविन समझौता जो है 1931 में हुआ था। आंसर बी पार्ट हो जाएगा। और उसमें वायसराय था लॉर्ड इरविन। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? तो स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल थे Lord Mountbatten. Answer A part हो जाएगा। ठीक है, निम्नलिखित में से किस देश की सीमा भारत के साथ नहीं लगती है? तो इनमें से अगर हम देखेंगे तो ईरान की क्या है सीमा भारत के साथ नहीं लगती। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, नंदा देवी चोटी किस राज्य में स्थित है? नंदा देवी चोटी जो है ये पूछा गया किस राज्य में स्थित है, तो ये उत्तराखंड राज्य में है। आंसर बी पार्ट हो जाएगा, उत्तराखंड। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो निम्न में से कौन सा स्थान तांबे की खान के लिए प्रसिद्ध है इनमें से? तो तांबे की खान के लिए जो है खेतड़ी का जो है खान तांबे की खान के लिए प्रसिद्ध है और ये जो है राजस्थान के राज्य के झुंझुनू जिले में जो है स्थित है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, 2 घंटे के अंतराल के लिए देशांतर दूरी किसके कितने कोण डिग्री कोण के बराबर होती है?
देखिए 2 घंटे अंतराल के लिए अगर देखेंगे तो देशांतर दूरी जो होता है वो 30 डिग्री कोण के बराबर होती है। आंसर बी पार्ट हो जाएगा। ठीक है, विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? तो विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप एशिया महाद्वीप है। आंसर डी पार्ट हो जाएगा। और सबसे छोटा महाद्वीप ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप है। भारत में जीएसटी कब लागू हुआ? भारत में जीएसटी जो है 1 जुलाई 2017 को लागू हुआ। आंसर ए पार्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, आरबीआई का मुख्यालय कहाँ पर है? तो आरबीआई का यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया यानी कि भारतीय रिजर्व बैंक जो है इसका मुख्यालय पूछा गया है, तो इसका मुख्यालय जो है मुंबई में है। ठीक है, महाराष्ट्र मुंबई में है। भारतीय मुद्रा का नया प्रतीक चिन्ह किसने डिजाइन किया था? तो भारतीय मुद्रा का जो नया प्रतीक चिन्ह ये है, ये किसके द्वारा डिजाइन किया गया था? तो ये किया गया था उदय कुमार के द्वारा। आंसर सी पार्ट हो जाएगा। भारत में योजना आयोग का गठन किस वर्ष में किया गया था? तो योजना आयोग का गठन जो है 1950 में किया गया था। Answer B part. अब इसकी जगह पे नीति आयोग जो है 2015 से कार्यरत है। प्रधानमंत्री मुद्रा योजना कितने लाख रुपए तक का मुद्रा ऋण प्रदान करता है? तो प्रधानमंत्री मुद्रा योजना जो है 10 लाख तक का जो है ऋण प्रदान करता है। आंसर ए पार्ट हो जाएगा। भारत में किस राज्य का लोकसभा व राज्यसभा में प्रतिनिधित्व सर्वाधिक है? तो ये जो है उत्तर प्रदेश में है। आंसर ए पार्ट हो जाएगा। ठीक है, राष्ट्रपति जो है 5 वर्ष तक अपने पद पर रहता है, किस तारीख से या किस निर्धारित डेट से ये बताना है। तो ये अपने पद ग्रहण के दिन से जो है 5 वर्ष तक रहता है। आंसर सी पार्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भारत में कार्यपालिका से जो है न्यायपालिका पृथक्करण किसके व्यादेशित है? ठीक है, यानी कि किसके आदेश पर कार्यपालिका से न्यायपालिका का पृथक्करण होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा बी पार्ट, राज्य के नीति निदेशक तत्व के द्वारा यह होता है। आंसर बी पार्ट हो जाएगा। वह विषय जिन पर केंद्र व राज्य सरकारें दोनों कानून बना सकती हैं वो किसमें उल्लिखित है? तो वो जो है ये समवर्ती सूची में उल्लिखित है। ठीक है, संघ सूची में सिर्फ केंद्र बनाता है, राज्य सूची में सिर्फ राज्य, और समवर्ती सूची में दोनों कानून बना सकती हैं। लोकसभा के कम से कम कितने सत्र बुलाए जाते हैं? तो लोकसभा के कम से कम वर्ष में 2 बार सत्र होते हैं। आंसर बी पार्ट हो जाएगा। समतल दर्पण द्वारा बनने वाला प्रतिबिंब सदैव किस प्रकार का होता है? तो समतल दर्पण के द्वारा जो बनता है सदैव सीधा होता है। आंसर बी पार्ट हो जाएगा। निकट दृष्टि दोष से पीड़ित व्यक्ति दृष्टि सही करने के लिए किस प्रकार के लेंस का प्रयोग किया जाता है? तो देखिए निकट दृष्टि दोष में पीड़ित की बात करेंगे तो अवतल लेंस का प्रयोग करते हैं। आंसर बी पार्ट हो जाएगा। ठीक है, तरल अवस्था में पाई जाने वाली धातु जो है वो कौन सी है? तरल अवस्था में अगर देखा जाएगा तो पारा जो है ये तरल अवस्था में पाई जाती है कमरे के तापमान पर। किसकी कमी से रिकेट्स रोग का हो जाता है? तो ये होता है विटामिन डी की कमी से। आंसर ए पार्ट हो जाएगा, विटामिन डी। चिकित्सा विज्ञान की वो शाखा जो गुर्दों से संबंधित है उसको क्या कहेंगे? तो उसको कहा जाता है नेफ्रोलॉजी। आंसर डी पार्ट हो जाएगा। ठीक है, इसमें हम जीके जीएस के क्वेश्चन देख रहे हैं तो उसी को देखेंगे, बाकी हम पीडीएफ दे देंगे, आप लोग वहां से इसको देख सकते हैं। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रत्यक्ष का विलोम क्या है? प्रत्यक्ष का विलोम पूछा गया है तो प्रत्यक्ष का विलोम परोक्ष होता है। आंसर बी पार्ट हो जाएगा।
अगला प्रश्न, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द निम्नलिखित में से विकल्पों में से कौन सा गलत है? जंगल की आग दावानल, आग आगे की सोचने वाला अग्रगामी, समुद्र की आग बढ़ावा नल, पेट की आग जठराग्नि। इसमें से कौन सा एक गलत है? गलत की बात करेंगे तो बी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। आगे की सोचने वाला जो अग्रगामी दिया गया है ये गलत है, ठीक है। इसमें अगर हम देखेंगे तो आगे की सोचने के लिए होता है अग्रसोची, ना कि अग्रगामी, तो इसलिए ये पार्ट गलत हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, कमल शब्द का पर्यायवाची शब्द पूछा गया तो कमल शब्द का पर्यायवाची होता है इंदीवर। इनमें से क्या है? इंदीवर जो है कमल शब्द का पर्यायवाची है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, वैदेही वनवास किसकी रचना है? वैदेही वनवास जो है एक ये किसकी रचना है? तो वैदेही वनवास अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध की रचना है। आंसर ए पार्ट हो जाएगा। इनके अन्य प्रमुख कृतियों की बात करेंगे तो चौखे चौपदे, प्रिय प्रवास, कल्पलता, पारिजात, ये सब इनकी रचनाएं हैं। नाक का बाल होना इस मुहावरे का क्या अर्थ होगा? नाक का बाल होना इस मुहावरे का अर्थ अधिक प्रिय होना। कहाँ पर? सी पार्ट हो जाएगा, अधिक प्रिय होना, ठीक है। 41 से 45 तक जो पैसेज दिया गया है, पैसेज के अनुसार हमें क्वेश्चन का आंसर देना है, तो हम लोग क्वेश्चन देखते हैं। What are dreams? अब इस पैसेज के अनुसार बताना है कि ड्रीम्स क्या होता है। तो अगर हम इसको पैसेज पढ़ेंगे तो इसके बाद पता होता है कि स्वप्न यानी कि ड्रीम्स जो होता है इंटरनल एवं एक्सटर्नल दोनों प्रकार के होते हैं। और इस तरीके से इसमें देखेंगे तो विकल्प जो बी सी पार्ट दिया है बोथ एक्सटर्नल एंड इंटरनल, ये आंसर सी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। अगला question, what does the synaptic, ठीक है, सिनैप्टिक क्लेफ्ट हेल्प्स इन, ठीक है। अब इसमें बताना है कि क्या होता है साइनेप्टिक क्लेफ्ट। तो इसमें अगर देखेंगे तो ये <clears throat> सूत्र युग्मक बीज या स्वप्न देखने की प्रक्रिया को परिभाषित तथा व्याख्यायित करने में सहायक होता है। तो विकल्प क्या हो जाएगा? ये पार्ट हो जाएगा, explaining the dream process, dreaming processes. According to the author why are the dreams that we do not remember are not important. देखिए इसके अगर गद्यांश के अनुसार देखेंगे तो लेखक के अनुसार अगर हम देखेंगे अकॉर्डिंग टू the author, तो स्वप्न हमें स्मरण नहीं रहते अथवा वे स्मृत हो जाते हैं, वह स्वप्न हमारे जीवन को जो है सरस और रुचिकर नहीं बनाते, इसलिए हमारे महत्वपूर्ण नहीं होते। जो स्वप्न हमें स्मरण रखते हैं तथा उन जिनसे हमारा जीवन रुचिकर और सरस बनता है, वह स्वप्न हमारे लिए महत्वपूर्ण होते हैं। तो इसमें बी पार्ट सही हो जाएगा, it is the dreams that we remember that make our life interesting. तो आंसर क्या हो जाएगा? बी पार्ट राइट हो जाएगा, ठीक है। अब अगले क्वेश्चन में जो है हमें सिनोनिम्स बताना है, एगोनी का सिनोनिम्स बताना है। एगोनी मीन्स होता है कष्ट, क्या होता है? कष्ट होता है, ठीक है। तो इसका हमें सिनोनिम्स यानी कि पर्यायवाची बताना है। तो इसमें अगर हम देखेंगे तो पेन जो दिया गया है, पेन में भी कष्ट होता है, तो आंसर आपका सी पार्ट हो जाएगा इसका, ठीक है। अगले प्रश्न में एंटोनिम्स बताना है। ब्रेड का एंटोनिम्स क्या होगा, यानी कि विलोम शब्द। ब्रेड का मतलब होता है बिगड़ैल, और बिगड़ैल का हमें विलोम शब्द बताना है। तो बिगड़ैल का विलोम शब्द होता है इस स्पॉइल्ड चाइल्ड, ठीक है, spoiled child, answer A part हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से इसमें संबंधित चयन करना है। बिस्तर, गद्दा और कुर्सी किससे संबंधित होगा? जैसे बिस्तर का गद्दा से संबंधित है, वैसे कुर्सी का किस प्रकार संबंधित है, जिसका तो कुर्सी का जो है ऊपर कुशन रखकर बैठा जाता है, तो आंसर क्या है, बिस्तर पर गद्दा होता है तो कुर्सी पर कुशन रखकर बैठा जाता है, तो आंसर इसका सी पार्ट हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न, दिए गए शब्द में जो है तीन किसी न किसी प्रकार समान है और एक असमान है, तो असमान शब्द का चयन करना है इनमें से। तो असमान शब्द इसमें से अगर हम देखेंगे तो क्या हो जाएगा, इसमें देखिए खसरा, रेबीज और पोलियो। ठीक है, ये क्या है, ये वायरस वाले रोग होते हैं, ये वायरस वाले रोग हैं। ठीक है, खसरा, रेबीज और पोलियो। और जो स्क्रेजोफ्रीनिया दिया गया है ये क्या है, ये एक मानसिक बीमारी है। तो इस तरीके से इसमें क्या हो जाएगा, डिफरेंट अगर देखा जाएगा तो यही हो जाएगा डी पार्ट। ठीक है, अगला प्रश्न है, जून 2022 में 8वां अंतर्राष्ट्रीय योग जो हुआ इसके दिवस पर अवसर पर जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहां पर सामूहिक योगाभ्यास का नेतृत्व किया? तो ये जो योग हुआ था 21 जून को, जून में 21 जून को हर वर्ष जो है मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस। तो ये हुआ था मैसूर कर्नाटक में, सामूहिक योगाभ्यास प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा किया गया था। 2022 का विषय क्या था? तो योगा फॉर ह्यूमैनिटी इसका विषय था। जापान और रूस के मध्य किस द्वीप को लेकर विवाद है? जापान और रूस के मध्य जो है कुरील द्वीप को लेकर विवाद है, तो आंसर आपका ए पार्ट हो जाएगा कुरील द्वीप। ठीक है, मई 2022 में नाटो साइबर डिफेंस ग्रुप में शामिल होने वाला एशिया का पहला देश कौन सा बना है? तो मई 2022 में दक्षिण कोरिया जो है पहला देश ऐसा बन गया है जो कि नाटो साइबर डिफेंस ग्रुप में शामिल हो गया। भारतीय नौसेना के लिए प्रोजेक्ट 75 के तहत निर्मित 6 पनडुब्बियों श्रृंखला की अंतिम पनडुब्बी का नाम क्या है? तो देखिए भारतीय नौसेना में जो प्रोजेक्ट 75 के तहत 6 पनडुब्बी बनाई गई उनमें से अंतिम का नाम है INS Vagsheer. ठीक है, INS Vagsheer, answer D part हो जाएगा। मई 2022 में पोप फ्रांसिस ने वेटिकन सिटी के सेंट पीटर्स बेसिलिका में आयोजित समारोह में किस भारतीय को मरणोपरांत संत घोषित किया? तो ये घोषित जो किया गया है उनका नाम है देव सहायम पिल्लई। ठीक है, क्या नाम है? Dev Sahayam Pillai, answer B part हो जाएगा। मई 2022 में किसने भारत के 25वें मुख्य चुनाव आयुक्त के रूप में जो है पदभार ग्रहण किया? तो वो बने हैं राजीव कुमार। ठीक है, आंसर क्या हो जाएगा? C part, Rajiv Kumar. मार्च 2022 में भारतीय नौसेना के किस जहाज को प्रेसिडेंट्स कलर से सम्मानित किया गया है? तो प्रेसिडेंट्स कलर से सम्मानित किया गया INS Valsura को। ठीक है, आंसर ए पार्ट हो जाएगा INS Valsura. अगला प्रश्न है, जुलाई 2022 में कौन राज्य प्राइमरी एजुकेशन में नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति NEP 2022-20 को लागू करने वाला देश का पहला जो है राज्य बन गया? तो पहला राज्य जो बना है वो उत्तराखंड बना है, आंसर बी पार्ट हो जाएगा उत्तराखंड। मई 2022 में किस राज्य में देश के पहले अमृत सरोवर का उद्घाटन किया गया? ठीक है, इसमें से बताना है कि मई 2022 में देश का पहला अमृत सरोवर का उद्घाटन जो है किस राज्य में किया? तो उत्तर प्रदेश के जल शक्ति मंत्री जो थे स्वतंत्र देव सिंह ने, उन्होंने पटवई रामपुर में जो है किया है। तो उत्तर प्रदेश पहला राज्य बना, आंसर ए पार्ट हो जाएगा। हाल ही में किसे केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड यानी कि CBSE का नया अध्यक्ष बनाया गया है? तो वह है वरिष्ठ IAS अधिकारी निधि छिब्बर। ठीक है, आंसर क्या हो जाएगा? C part. किस भारतीय राज्य में गमोचा एक सांस्कृतिक प्रतीक है? तो गमोचा जो है ये असम राज्य का एक सांस्कृतिक प्रतीक है। आंसर क्या हो जाएगा? C part. कौन सा राज्य हरियाणा के साथ अपनी सीमा साझा नहीं करता इनमें से? तो हरियाणा राज्य की सीमा जो है पंजाब, राजस्थान, हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश और राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली से स्पर्श करता है, टच करता है। लेकिन इसमें से अगर देखा जाए तो मध्य प्रदेश से हरियाणा टच नहीं करता, तो आंसर बी पार्ट हो जाएगा, मध्य प्रदेश। यूनेस्को का मुख्यालय पूछा गया कहाँ पर है? तो यूनेस्को का मुख्यालय जो है पेरिस में है। ठीक है, आंसर क्या हो जाएगा? C part. किस विषय पर नोबेल पुरस्कार इसमें से नहीं दिया जाता? तो नोबेल पुरस्कार जो शांति, साहित्य, भौतिकी, रसायन, चिकित्सा विज्ञान और अर्थशास्त्र के क्षेत्र में प्रदान किया जाता है, लेकिन गणित के क्षेत्र में नहीं प्रदान किया जाता है। भूटान के राष्ट्रीय पक्षी का नाम बताइए। भूटान का राष्ट्रीय पक्षी क्या है? तो भूटान का राष्ट्रीय पक्षी काला कौवा है। आंसर डी पार्ट हो जाएगा। ठीक है, सोमनाथ मंदिर किस राज्य के तट पर स्थित है? सोमनाथ मंदिर जो है गुजरात राज्य में है, तो आंसर डी पार्ट हो जाएगा। प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस कब मनाया जाता है? तो 15 मई को ये मनाते हैं, आंसर डी हो जाएगा। ठीक है, पुस्तक एक है sunrise over Ayodhya nationhood in our times, इस पुस्तक के लेखक कौन है? तो इस पुस्तक के लेखक का नाम है सलमान खुर्शीद। ठीक है, आंसर क्या हो जाएगा? B part, Salman Khurshid. अगला प्रश्न देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, हीरो इंडियन सुपर लीग 2021-22 के 8वें संस्करण का खिताब किसके द्वारा जीता गया है? तो ये जो है गोवा के फटोर्दा स्टेडियम में हुए फाइनल मुकाबले में हैदराबाद FC ने जो है पेनाल्टी शूटआउट में केरला ब्लास्टर्स को पराजित किया, तो जीता है हैदराबाद FC के द्वारा ये जीता गया है, तो आंसर इसका हो जाएगा ए पार्ट। ठीक है, अगला क्वेश्चन है 31वां सरस्वती सम्मान किसे प्रदान किया गया इनमें से? तो 31वां सरस्वती सम्मान जो है ये प्रदान किया गया है प्रोफेसर रामदरस मिश्र को, तो आंसर सी पार्ट हो जाएगा, रामदरस मिश्र। ठीक है, इन्हें ये सम्मान इनकी कविता संग्रह मैं तो यहाँ हूँ इसके लिए दिया गया। ठीक है, 71 से 75 जो है गद्यांश को पढ़ के उत्तर देना है। तो चलिए क्वेश्चन को देखते हैं। क्षितिज किसे कहते हैं? इस गद्यांश के अनुसार बताना है क्षितिज किसे कहते हैं। तो जहाँ पर धरती और आकाश मिलते हुए दिखाई दे वहाँ पर क्या होता है? क्षितिज होता है, उसे क्षितिज कहा जाता है, तो आंसर डी पार्ट हो जाएगा। बर्नार्ड शाह ने जीवन की उपमा किससे की दी है? तो बर्नार्ड शाह की बात करेंगे, बर्नार्ड शाह ने जो है जीवन की उपमा एक खुली किताब से की है, तो आंसर क्या हो जाएगा इसमें? ए पार्ट हो जाएगा, खुली पुस्तक। ठीक है, अगला क्वेश्चन है इस गद्यांश के अनुसार कि हम बहुत बड़ा अन्याय कर रहे होते हैं यदि, यदि हम बहुत बड़ा अन्याय कर रहे होते हैं जब इंसान किसी को जीने का अधिकार नहीं देता और अपने स्वार्थ में अंधा होकर दूसरे का हक उपयोग करता है, तो इसमें आंसर क्या हो जाएगा? सी पार्ट हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, प्रकृति और खुला आसमान बता रहे हैं कि सबको क्या बता रहे हैं कि सबको समान रूप से जीवन जीने का हक है। ठीक है, सबको समान रूप से जीवन जीने का हक है, तो आंसर सी पार्ट हो जाएगा। आसमान हमें दिलाता है, आसमान क्या दिलाता है? तो आसमान जो है हमें भय से छुटकारे का आश्वासन दिलाता है, भय से छुटकारे का आश्वासन दिलाता है, आंसर बी पार्ट हो जाएगा। ठीक है, 76 से 80 भी पैसेज के अनुसार देना है, तो आसमान में मुक्का मारने से आशय है, आसमान में मुक्का मारने से आशय है निरर्थक कार्य करना। ठीक है, तो आंसर सी पार्ट हो जाएगा। बुद्धिमानी नहीं है, गद्यांश के अनुसार बताना है, तो गद्यांश के प्रारंभ में ही वर्णन है कि आसमान में मुक्का मारना बुद्धिमानी नहीं है, यानी कि निष्फल कार्य करना बुद्धिमानी नहीं है। ठीक है, सॉरी, इसमें जो ऑप्शन दिया गया है बी पार्ट, आसमान में मुक्का मारना बुद्धिमानी नहीं है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, साहित्य, कला, नृत्य आदि व्यर्थ है यदि उनसे क्या कर दिया जाए, निष्कर्ष निकलता है। अगर गद्यांश को पढ़ेंगे तो साहित्य, कला, नृत्य आदि व्यर्थ है यदि उनसे मनुष्य का हित ना हो सके, मनुष्य का हित ना हो सके, तो आंसर डी पार्ट हो जाएगा। अन्य वस्त्र आदि की समस्याएं हल हो सकती हैं यदि अन्य वस्त्र आदि की समस्या हल हो सकती है यदि इसके वर्णन है दिया गया है कि राजनीतिक एवं सामाजिक सुधारों से अन्न वस्त्र आदि की समस्याएं हल हो सकती हैं, तो आंसर इसमें क्या हो जाएगा? सामाजिक सुधार। मनुष्य के लिए प्रकृति द्वारा तय कामों में नहीं है, क्या नहीं है? तो मनुष्य गद्यांश में वर्णन है कि भोजन करना, सोना, वंश वृद्धि जैसे काम प्रकृति के द्वारा तय हैं, अन्न वस्त्र की पूर्ति इसमें शामिल नहीं है, तो आंसर डी पार्ट हो जाएगा। ठीक है, अब 80 से लेकर और क्वेश्चन 100 तक जो है मैथ के हैं, तो इसका हम PDF दे देंगे, आप लोग वहाँ से हल कर लीजिएगा, इसका सोल्यूशन है। अगला प्रैक्टिस सेट नंबर 6 है, उसको हम देखते हैं। ठीक है, पहला क्वेश्चन है, किन तीन वेदों को संयुक्त रूप से वेद त्रयी कहा जाता है? तो ये है ऋग्वेद, सामवेद और यजुर्वेद, इनको क्या कहा जाता है? वेद त्रयी, वेद त्रयी कहा जाता है, तो आंसर इसका सी पार्ट हो जाएगा। पुष्यमित्र शुंग द्वारा मारा जाने वाला अंतिम मौर्य शासक कौन था? तो उस शासक का नाम था बृहद्रथ। ठीक है, बृहद्रथ जो था अंतिम मौर्य शासक था, जिसको उसका सेनापति था पुष्यमित्र शुंग, उसने मारकर जो है शुंग वंश की स्थापना की। निम्नलिखित में किस शासक को भारत का नेपोलियन कहा जाता है? तो समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन कहा जाता है, आंसर बी पार्ट हो जाएगा। प्रसिद्ध चीनी यात्री ह्वेनसांग ने किस सम्राट के शासनकाल के दौरान भारत की यात्रा की थी? तो वो हर्षवर्धन के शासनकाल में आया था, आंसर डी पार्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन दिल्ली के लोधी राजवंश का अंतिम शासक था? तो लोधी वंश का अंतिम शासक था इब्राहिम लोधी, आंसर क्या हो जाएगा? ए पार्ट। ठीक है, मुस्लिम लीग की स्थापना कब की गई थी? मुस्लिम लीग की स्थापना जो 1906 में किया गया था, आंसर ए पार्ट हो जाएगा। निम्न में से कौन संताल विद्रोह के जो है एक नेता थे इनमें से? तो संताल विद्रोह के नेता थे Sidhu Manjhi, answer B part हो जाएगा। ठीक है, निम्न में से स्वतंत्रता आंदोलन में भाग लेने वाले पश्चिम बंगाल के क्रांतिकारी की पहचान करें इनमें से, तो इनमें से खुदीराम बोस थे। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, बारदौली किसान सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था? तो वल्लभ भाई पटेल के द्वारा किया गया था। आंसर ए पार्ट हो जाएगा। और यहीं पर इनकी महिलाओं ने, बारदौली की महिलाओं ने जो इन्हें सरदार की उपाधि भी प्रदान किया था। किस नेता ने हमें CR formula दिया? तो ये दिया गया था सी राजगोपालाचारी के द्वारा। आंसर सी पार्ट हो जाएगा। ठीक है, नॉर्वे की राजधानी पूछा गया क्या है? तो नॉर्वे की राजधानी जो है ओस्लो है। आंसर डी पार्ट हो जाएगा। 82 डिग्री 30 मिनट पूर्वी देशांतर के भारत के लिए क्यों महत्वपूर्ण है? तो क्योंकि यह भारतीय मानक समय का निर्धारण करता है, इसलिए महत्वपूर्ण हो जाता है। आंसर बी पार्ट हो जाएगा। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की साक्षरता दर कितनी थी? तो भारत की साक्षरता दर लगभग 73% थी। आंसर ए पार्ट हो जाएगा। हीराकुंड बांध किस राज्य में स्थित है? हीराकुंड बांध पूछा गया तो ये उड़ीसा राज्य में स्थित है। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य नेपाल के साथ अपनी सीमा साझा नहीं करता इनमें से? तो इसमें अगर हम देखेंगे तो असम राज्य जो है नेपाल के साथ सीमा साझा नहीं करता। आंसर डी पार्ट हो जाएगा। भारत के संविधान में किस संशोधन के अंतर्गत वस्तु एवं सेवा कर यानी कि GST कर लगाया गया? ठीक है, तो कौन सा संविधान संशोधन हुआ था? तो वो था 101वां संविधान संशोधन। आंसर सी पार्ट हो जाएगा। 1 रुपये के नोट पर किसके हस्ताक्षर होते हैं? 1 रुपये के नोट पर भारत के वित्त सचिव जो होते हैं उनका हस्ताक्षर होता है, तो आंसर सी पार्ट हो जाएगा। भारत के प्रथम वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? प्रथम वित्त आयोग के अध्यक्ष की बात कर रहा है तो KC Niyogi को बनाया गया था। आंसर क्या हो जाएगा? B part. PMSBY का विस्तारित रूप क्या है? तो PMSBY का विस्तारित प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना। ठीक है, SBY सुरक्षा बीमा योजना। आंसर ए पार्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंडित दीनदयाल उपाध्याय कृषि उन्नत कृषि शिक्षा योजना का उद्देश्य क्या है? तो इस योजना का उद्देश्य है कृषि शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए योजना चलाया गया, तो आंसर सी पार्ट हो जाएगा। ठीक है, निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में भारत को इंडिया भी कहा गया है? तो वो अनुच्छेद है 1। ठीक है, अनुच्छेद 1 में कहा गया है। किस मौलिक अधिकार के तहत कानून के नज़र में सभी लोग समान हैं? तो वो मौलिक अधिकार है समता का अधिकार। आंसर सी पार्ट हो जाएगा, समता का अधिकार। ठीक है, जो कि अनुच्छेद 14 से लेकर अनुच्छेद 18 तक है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन भारत के पूर्व राष्ट्रपति हैं इनमें से? तो भारत के पूर्व राष्ट्रपतियों में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद इनमें से भारत के पूर्व राष्ट्रपति, बाकी 3 प्रधानमंत्री हैं। लोकसभा स्थगित करने का अधिकार किसे है? लोकसभा स्थगित करने का अधिकार जो है राष्ट्रपति को होता है। आंसर डी पार्ट हो जाएगा। निम्नलिखित किस राज्य ने सर्वप्रथम पंचायती राज अपनाया था? तो सर्वप्रथम पंचायती राज जो है राजस्थान राज्य से अपनाया गया था, तो आंसर बी पार्ट हो जाएगा। कौन सा दर्पण कारों की हेडलाइट में प्रयोग किया जाता है? तो वो उस दर्पण का नाम क्या है? तो वो दर्पण होता है अवतल दर्पण। ठीक है, आंसर क्या हो जाएगा? D part. प्रत्यावर्ती धारा यानी कि AC को उद्दिष्ट धारा यानी कि DC में बदलने के लिए किस युक्ति का प्रयोग करते हैं? तो AC को DC में बदलने के लिए रेक्टिफायर का प्रयोग किया जाता है, तो आंसर सी पार्ट हो जाएगा। ठीक है, ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को क्या कहते हैं? तो ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को सूखी बर्फ कहा जाता है, तो आंसर डी पार्ट हो जाएगा। शरीर में कौन किसकी कमी से गंभीर कमी के कारण क्वाशियोरकर रोग हो जाता है?
तो वो कमी होता है प्रोटीन, ठीक है, प्रोटीन की कमी के कारण क्वाशियोरकर रोग हो जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा इसमें से मांसाहारी पौधा है, इसमें से पादप है? तो वो है वीनस फ्लाई ट्रैप, ठीक है, वीनस फ्लाई ट्रैप जो है वो मांसाहारी पौधा है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अंधेर नगरी के लेखक कौन है? तो अंधेर नगरी के लेखक की बात करेंगे तो इनमें से हो जाएंगे भारतेंदु हरिश्चंद्र, ठीक है। सूर्योदय शब्द का संधि विच्छेद पूछा गया है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सूर्य प्लस उदय। दाता शब्द स्त्रीलिंग शब्द क्या है? दाता शब्द का स्त्रीलिंग शब्द क्या होगा? तो दाता शब्द का स्त्रीलिंग शब्द होता है दात्री, ठीक है। जो किए गए उपकार को मानता है उसको एक शब्द में क्या कहेंगे? तो उसको कहा जाता है कृतज्ञ। आंसर बी पार्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सा शब्द जो है सरस्वती का पर्यायवाची नहीं है? सरस्वती का पर्यायवाची की बात करेंगे तो इसमें पद्मा जो है सरस्वती का पर्यायवाची नहीं होता। अब 41 से 45 पैसेज के अनुसार देना है क्वेश्चन। अब देखते हैं हम क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, how did Josephine spoke to Mister Mallard at first, ठीक है, कैसे जो है स्पोक करता है। तो अगर हम आंसर की बात करेंगे तो इसमें हो जाएगा इन ब्रोकन सेंटेंस, ठीक है, इन ब्रोकन सेंटेंस। इसका आंसर क्या हो जाएगा? In broken sentence. Who was killed, who was killed यानी कि कौन मारा गया। तो इसमें अगर हम देखेंगे तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसमें अगर देखा जाएगा तो मृतकों की सूची में श्रीमती यानी मिस मलार्ड के प्रति ब्रेंटली मलार्ड का नाम सबसे ऊपर था। तो इसमें आंसर क्या हो जाएगा? ब्रेंटली मलार्ड, ठीक है, आंसर क्या हो जाएगा? Brently Mallard. Why would Miss Mallard have no one follow her, ठीक है। तो इसमें अगर हम देखेंगे तो इससे पता चलता है, अगर गद्यांश पढ़ेंगे कि श्रीमती मलार्ड को अपने पति के मृत्यु के बारे में ज्ञात हुआ तो यह समाचार सुनकर अत्यंत दुखी हुई और एकांत के लिए अपने कमरे में जो है चली गई, इसलिए वो नहीं चाहती कि कोई भी उनके पीछे आए। तब विकल्प ए पार्ट से she wanted to be alone in this moment of grief, ठीक है। सिनोनिम्स बताना है यानी कि पर्यायवाची, एब्यूज का पर्यायवाची बताना है। तो एब्यूज में होता है दुर्व्यवहार। अब इसका पर्यायवाची की बात करेंगे तो हार्म इसका पर्यायवाची हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन में एंटोनिम्स बताना है यानी कि विलोम। तो सेंसोर का विलोम होता है, सेंसर मीन्स निंदा करना, ठीक है, कलंक। अब इसका अगर हम विलोम देखेंगे तो क्या हो जाएगा? अपलॉस, अपलॉस में सराहना करना, ठीक है। अब इसमें देखिए जैसे हिंदी का देवनागरी से संबंध है वैसे इंग्लिश का किससे संबंध होगा? तो जिस प्रकार हिंदी भाषा देवनागरी लिपि के अंतर्गत आती है उसी प्रकार अंग्रेजी भाषा जो है लैटिन के अंतर्गत आता है। तो आंसर डी पार्ट हो जाएगा, लैटिन, ठीक है। अगला क्वेश्चन, अब इसमें दिया गया अगले क्वेश्चन में जो है ये रीजनिंग का, तो आप लोग उसको देखिएगा। अब अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, इसमें अप्रैल 2022 में नई दिल्ली में आयोजित अमृत समागम सम्मेलन के दौरान किस पोर्टल का जो है शुभारंभ किया गया? तो इसमें अगर देखेंगे तो अप्रैल 2022 में मध्य नई दिल्ली में आयोजित अमृत समागम सम्मेलन के दौरान उत्सव पोर्टल का शुभारंभ किया गया। तो आंसर इसमें क्या हो जाएगा? ए पार्ट, उत्सव पोर्टल, ठीक है।
जो 2021 की वन स्थिति रिपोर्ट जारी उसके अनुसार भारत में कौन राज्य क्षेत्रफल की दृष्टि से सर्वाधिक वनावरण के संदर्भ में पहले स्थान पर है? तो क्षेत्रफल की दृष्टि से सर्वाधिक वनावरण क्षेत्र वाला राज्य जो है वो है मध्य प्रदेश, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा? Madhya Pradesh, answer B part हो जाएगा। 1 से 4 अप्रैल 2022 के मध्य तत्कालीन राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद किस देश की राजकीय यात्रा पर रहे? तो ये गए थे तुर्कमेनिस्तान, ठीक है। तो आंसर डी पार्ट हो जाएगा तुर्कमेनिस्तान। अप्रैल 2022 में Stockholm International Peace Research Institute यानी कि सिपरी द्वारा जारी विश्व सैन्य खर्च प्रवृत्तियां रिपोर्ट 2021 के अनुसार विश्व के सर्वाधिक सैन्य खर्च वाले देशों में भारत का कौन सा स्थान है? तो इसमें अगर हम देखा जाएगा तो भारत का स्थान अगर आता है तो तीसरा स्थान आता है सैन्य खर्च में मामले में, आंसर बी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। इसके पहले सर्वाधिक सैन्य खर्च वाले में से यूएसए है, दूसरे स्थान पर चीन है, तीसरे स्थान पर भारत है। अप्रैल 2022 में किस बैंक ने वित्तीय समावेशन के लिए समाधानों के सह सृजन और नवोन्मेषण के लिए फिनटेक स्टार्टअप समुदाय के साथ सहयोग करने हेतु संयुक्त पहल फिंक्लुवेशन लॉन्च किया है? तो ये किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के द्वारा लॉन्च किया गया। तो आंसर ए पार्ट हो जाएगा, इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक। फरवरी 2022 में भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी कि इसरो ने ध्रुवीय उपग्रह प्रक्षेपण यान PSLV C-52 के माध्यम से किस उपग्रह का सफल प्रक्षेपण किया? तो कौन सा उपग्रह का सफल प्रक्षेपण हुआ है? तो EOS-04 का सफल प्रक्षेपण इसके द्वारा किया गया। तो आंसर सी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। फरवरी 2022 में प्रसिद्ध पार्श्व गायिका लता मंगेशकर का निधन हो गया। किस वर्ष भारत रत्न से सम्मानित किया गया था उन्हें? तो इन्हें जो है 2001 में भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। तो आंसर डी पार्ट हो जाएगा। अप्रैल 2022 में कहाँ पहली बार राष्ट्रीय राजधानी के बाहर राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण की बैठक आयोजित की गई? तो ये हुआ है कहाँ पर? अरुणाचल प्रदेश में, ठीक है। और कहाँ पर? पक्के बाघ अभ्यारण्य में। आंसर सी पार्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, फरवरी 2022 में केंद्र सरकार द्वारा राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 और 21-22 की बजट घोषणाओं के अनुरूप वयस्क शिक्षा के लिए शुरू की गई नई योजना नव भारत साक्षरता कार्यक्रम की अवधि क्या है? तो अगर हम इसमें देखेंगे तो अवधि इसमें शिक्षा नीति जो 2022 21-22 तो 2022 से लेकर 2027 तक इसका अवधि रखा गया है। तो आंसर डी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। फरवरी मार्च 2022 के मध्य पांचवीं संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण सभा 2022 का आयोजन कहाँ पर किया गया? तो ये जो किया गया है नैरोबी केन्या में, ठीक है। ये केन्या में पड़ता है। तो आंसर बी पार्ट हो जाएगा नैरोबी। अगला प्रश्न देखते हैं, डेनमार्क की राजधानी क्या है? डेनमार्क की राजधानी कोपेनहेगन है। आंसर क्या हो जाएगा? ए पार्ट हो जाएगा कोपेनहेगन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन अगर हम देखते हैं इसमें से तो अगला क्वेश्चन है भांगड़ा कहाँ का लोक नृत्य है? तो ये पंजाब का लोक नृत्य हो जाएगा। आंसर बी पार्ट हो जाएगा। यूनिसेफ की स्थापना, ठीक है, यूनिसेफ की स्थापना कब हुई? तो यूनिसेफ की स्थापना जो है 1946 में किया गया था। कहाँ का किया गया था? 1946 में। इसका मुख्यालय कहाँ पर? न्यूयॉर्क में है, संयुक्त राज्य अमेरिका में। निम्नलिखित में से भारत का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार कौन सा है इनमें से? तो भारत का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार जो है वो है भारत रत्न, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रूमी दरवाज़ा कहाँ स्थित है? रूमी दरवाज़ा की बात करा तो इसका राइट आंसर हो जाएगा लखनऊ।
लखनऊ उत्तर प्रदेश की राजधानी है, वहाँ पर रूमी दरवाज़ा स्थित है। रामनाथ गोयनका पुरस्कार किस क्षेत्र में योगदान के लिए प्रदान किया जाता है? तो रामनाथ गोयनका पुरस्कार जो है ये दिया जाता है पत्रकारिता के क्षेत्र में। तो आंसर इसका बी पार्ट हो जाएगा, पत्रकारिता के क्षेत्र में। पुस्तक लिखा गया गोल्डन बॉय नीरज चोपड़ा, इसके लेखक कौन है? तो इसके लेखक का नाम है नवदीप सिंह गिल। यहाँ पर आंसर इसका डी पार्ट हो जाए, नवदीप सिंह गिल, ठीक है। मई 2022 में संपन्न हुई राष्ट्रीय football championship Hero Santosh trophy 2021-22 का खिताब किस टीम के द्वारा जीता गया है? तो ये जीता है केरल ने, ठीक है। तो आंसर इसका हो जाएगा केरल। किसको हराया है? पश्चिम बंगाल को। मिस वर्ल्ड 2021 का खिताब किसने जीता है? तो ये खिताब जीता गया है पोलैंड की कैरोलिना ब्लाविस्का के द्वारा। आंसर सी पार्ट हो जाएगा, कैरोलिना ब्लाविस्का, ठीक है। और भारतीय मूल की अमेरिकी मिस यूएसए श्री सैनी प्रथम उपविजेता रही और ये मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता का 17वां खिताब था। अगला प्रश्न, राष्ट्रीय वन्यजीव बोर्ड स्थायी समिति 70वीं बैठक में प्रतिवर्ष किस तिथि को राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस मनाए जाने की घोषणा किया गया? तो राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस जो है ये 5 अक्टूबर को प्रतिवर्ष मनाए जाने की घोषणा किया गया। तो आंसर डी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। अब 71 से 75 जो गद्यांश से क्वेश्चन है देखते हैं। यह आत्मकथा किसकी है? माने इस गद्यांश में जो आत्मकथा दिया गया किसकी है? तो पानी की आत्मकथा है। आंसर ए पार्ट हो जाएगा गद्यांश के अनुसार, ठीक है। सबसे पहले जीवधारी कहाँ पैदा हुए? सबसे पहले जीवधारी जो है ये कहाँ पर पैदा हुए? तो सबसे पहले जीवधारी जल में पैदा हुए, तो आंसर बी पार्ट हो जाएगा। बर्फ क्यों फिसलने लगी थी, इस गद्यांश के अनुसार बताना है। तो स्पष्ट वर्णन है गद्यांश में कि बर्फ के बोझ और दबाव से निचली परत क्या होता है, पिघल रही थी। तो आंसर आपका क्या हो जाएगा, ए पार्ट। मनुष्य किस श्रृंखला का अंग है? मनुष्य जो है किस श्रृंखला का अंग है? तो मनुष्य जो है मनुष्य जीवधारियों की श्रृंखला का अंग है। तो आंसर इसमें क्या हो जाएगा, डी पार्ट हो जाएगा, जीवधारियों की श्रृंखला का। चारों ओर सौंदर्य किसका पड़ता है, एक शब्द इसमें बताना है। तो चारों ओर सौंदर्य जो है बिखर पड़ा, यानी कि आंसर आपका इसमें सी पार्ट हो जाएगा, बिखर। 76 से 80 क्वेश्चन भी इसी तरीके से हैं, तो देखते हैं। शिक्षा की बैंकीय अवधारणा किस रूप में जो है शिक्षा को किस रूप में प्रस्तुत करती है? तो शिक्षा की बैंकीय अवधारणा जो है ये शिक्षा ज्ञान के लेन देन की प्रक्रिया होती है। तो आंसर इसमें बी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। गद्यांश के अनुसार छात्र अपनी किस वास्तविकता को नहीं जान पाते? तो गद्यांश के अनुसार अगर देखा जाएगा तो छात्र अपनी यह वास्तविकता को नहीं जान पाते कि शिक्षक पूर्णतः शिक्षित है अथवा नहीं, ठीक है। शिक्षक पूर्णतः शिक्षित नहीं है, तो आंसर इसमें सी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन, इस गद्यांश के अनुसार शिक्षा की प्रक्रिया संपन्न होने के लिए अनिवार्य शर्त क्या है? तो गद्यांश के अनुसार शिक्षा की प्रक्रिया संपन्न होने के लिए शिक्षक की उपस्थिति अनिवार्य जो है शर्त होना जरूरी है। तो शिक्षक की उपस्थिति इसमें ए पार्ट हो जाएगा, ठीक है। गद्यांश के अनुसार उत्पीड़न की विचारधारा की विशेषता क्या है? तो गद्यांश के अनुसार उत्पीड़न की विचारधारा की विशेषता है कि शिक्षक श्रेष्ठ है और छात्र जो है हीन है। तो आंसर क्या हो जाएगा, बी पार्ट हो जाएगा, ठीक है।
गद्यांश में डैश पर करारा व्यंग्य किया गया, किस पर जो है करारा व्यंग्य किया गया है? तो शिक्षक और छात्र के मध्य संबंध पर जो है करारा व्यंग्य किया गया है, तो आंसर इसमें डी पार्ट हो जाएगा। ठीक है, तो ये था ओवरऑल प्रैक्टिस सेट नंबर 6। अब देखेंगे अगले प्रैक्टिस सेट नंबर 7 को। तो पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसको मृतकों का टीला के नाम से जानते हैं? तो मृतकों को टीला के नाम से मोहनजोदड़ो को जानते हैं। आंसर बी पार्ट हो जाएगा। ठीक है, ऋग्वेद का प्रमुख देवता कौन है? तो ऋग्वेद का प्रमुख देवता अग्नि है। ऋग्वेद का प्रमुख देवता अग्नि है। आंसर बी पार्ट हो जाएगा। महावीर का जन्म कहाँ पर हुआ था? तो महावीर स्वामी का जन्म जो है कुंडग्राम वैशाली में हुआ था। आंसर सी पार्ट हो जाएगा। दीवान खैरात नामक एक अलग विभाग की स्थापना किसके द्वारा किया गया था? तो यह किया गया था फिरोज शाह तुगलक के द्वारा। आंसर सी पार्ट हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न, सूची 1 को सूची 2 से मिलान करना है। सम्राट दिया है, मकबरा दिया गया है। अब इसे मिलान करके बताना है कि कौन सा कूट जो है सही है। ठीक है, तो देखिए बाबर का जो है मकबरा कहाँ पर है? तो अगर हम इसमें देखेंगे बाबर का मकबरा, तो बाबर का मकबरा जो है वो काबुल में है। ठीक है, अकबर का मकबरा कहाँ पर है? तो अकबर का मकबरा जो है सिकंदरा में है। जहांगीर का मकबरा कहाँ पर है? तो जहांगीर का मकबरा जो है ये लाहौर में है और शाहजहाँ का आगरा में है। ठीक है, तो ए का 3, बी का 4 और सी का जो है 1 एंड डी का 2 हो जाएगा इस तरीके से। वो अंग्रेज जिसने सम्राट जहांगीर के दरबार में आकर भेंट किया वो कौन सा अंग्रेज था? तो उसका नाम था sir Thomas Roe. Answer A part हो जाएगा। ठीक है, अवध के अंतिम नवाब कौन थे? तो अवध के अंतिम नवाब का नाम था Wajid Ali Shah. Answer C part हो जाएगा। मेरे शरीर पर पड़ी एक एक लाठी की चोट ब्रिटिश साम्राज्य के ताबूत की एक एक कील सिद्ध होगी, ये किस नेता के द्वारा कहा गया था? तो ये कहा था लाला लाजपत राय ने। आंसर बी पार्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। स्वतंत्रता प्राप्ति के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष कौन था? तो स्वतंत्रता जब मिली थी तब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष जेबी कृपलानी थे। आंसर डी पार्ट हो जाएगा। कर्जन ने जो है भारत का विभाजन कब किया? तो कर्जन ने भारत का विभाजन 1905 में किया था। क्या हो जाएगा? आंसर ए पार्ट हो जाएगा। ठीक है, 20 जुलाई 1905 को बंगाल विभाजन की घोषणा किया गया था, जिसके परिणाम स्वरूप जो है 7 अगस्त 1905 को कलकत्ता के टाउन हॉल में एक स्वदेशी आंदोलन की घोषणा की गई थी। ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पाक जल संधि जो है किस भारत के किस देश को अलग करती है? तो पाक जल संधि जो है ये भारत को जो है श्रीलंका से अलग करती है। ठीक है, आंसर डी पार्ट हो जाएगा। उज्जैन किस नदी के तट पर स्थित है? तो उज्जैन जो है ये क्षिप्रा नदी के तट पर स्थित है। आंसर बी पार्ट हो जाएगा। ठीक है, क्षिप्रा नदी के तट पर स्थित है। यहाँ पर जो है 12 वर्ष का सिंहस्थ कुंभ मेला भी लगता है और ये भगवान शिव के 12 ज्योतिर्लिंगों में से एक महाकाल उज्जैन में स्थित है। जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान भारत के किस राज्य में स्थित है? तो जिम कार्बेट जो राष्ट्रीय उद्यान है ये भारत के उत्तराखंड राज्य में स्थित है। आंसर ए पार्ट हो जाएगा। ठीक है। एम्स्टर्डम की राजधानी क्या है, यानी एम्स्टर्डम किसकी राजधानी है ये बताना है। तो एम्स्टर्डम जो है ये नीदरलैंड्स की राजधानी है। आंसर बी पार्ट हो जाएगा, नीदरलैंड्स। कौन से पर्वत एशिया को यूरोप से अलग करते हैं? तो यूरोप को अलग करने वाले जो है पर्वत है उनका नाम यूराल पर्वत एशिया को अलग करता है। जीएसटी काउंसिल की अध्यक्षता कौन करता है? तो जीएसटी काउंसिल की अध्यक्षता करने वाले को क्या कहा जाता है? तो केंद्रीय वित्त मंत्री करता है। इसमें वित्त मंत्री कौन है? निर्मला सीतारमण। ठीक है। वाणिज्यिक बैंकों का राष्ट्रीयकरण कब हुआ? तो वाणिज्यिक बैंकों का राष्ट्रीयकरण जो है ये 1969 में फर्स्ट टाइम हुआ था। तो आंसर सी पार्ट हो जाएगा 1969 में। ठीक है। और ये 14 प्रमुख वाणिज्यिक बैंकों को एक साथ किया गया था। इसके बाद 1980 में 6 और बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था। CRR का असंक्षिप्त रूप क्या है? तो CRR का संक्षिप्त रूप की बात कर रहा है तो मतलब फुल फॉर्म तो CRR का होता है नगद आरक्षित अनुपात। आंसर क्या हो जाएगा? B part. प्रधानमंत्री जन धन योजना की शुरुआत किस वर्ष किया गया? प्रधानमंत्री जन धन योजना की शुरुआत जो है 2014 में किया गया था। आंसर बी पार्ट हो जाएगा। आर्थिक कार्यों के क्षेत्र मुख्यतः कितने भागों में बटे हुए हैं? तो आर्थिक कार्यों के क्षेत्र जो है मुख्यतः 3 भागों में बटे हुए हैं। भारतीय संविधान की संविधान में किस प्रकार के न्याय की बात नहीं कही गई है? तो भारतीय संविधान की प्रस्तावना में जो है किस प्रकार की बात, तो लोकतांत्रिक न्याय की बात नहीं की गई, बाकी सामाजिक, राजनीतिक और आर्थिक 3 प्रकार की न्याय की बात किया गया है। ठीक है। अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता किस मौलिक अधिकार के अंतर्गत आता है? तो अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता जो है स्वतंत्रता के अधिकार के अंतर्गत आता है। आंसर बी पार्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन भारतीय संसद के संगठक हैं? तो भारतीय संसद के संगठक बताना इनमें से राष्ट्रपति, राज्यसभा, लोकसभा। तो भारतीय संसद की अगर बात करेंगे तो तीनों आते हैं, तो आंसर डी पार्ट हो जाएगा। ठीक है। भारत में उच्च न्यायालय की मुख्य न्यायाधीश बनने वाली पहली महिला कौन थी? उच्च न्यायालय की मुख्य न्यायाधीश बनने वाली पहली महिला थी लीला सेठ। ठीक है, आंसर सी पार्ट हो जाएगा। किसी राज्य के राज्यपाल के रूप में नियुक्ति किए गए के लिए भारत के संविधान द्वारा निर्धारित न्यूनतम आयु कितनी है? तो न्यूनतम आयु की बात करें तो 35 साल होता है। आंसर डी पार्ट हो जाएगा। जब किसी वस्तु को दो समानांतर समतल दर्पणों के मध्य रखा जाता है तो बने हुए प्रतिबिंबों की संख्या कितनी होगी ये बताना है। तो बने हुए प्रतिबिंबों की संख्या कितनी होती है इसमें? तो इसमें अनंत होती है। ठीक है, आंसर डी पार्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा अम्ल चींटी के डंक में पाया जाता है? तो चींटी के डंक में पाया जाने वाले अम्ल का नाम है मेथेनोइक अम्ल। आंसर क्या हो जाएगा? ए पार्ट, मेथेनोइक अम्ल। ठीक है। निम्नलिखित में से किस अम्ल को अम्लों का राजा कहा जाता है?
तो अम्लों का राजा जो है ये सल्फ्यूरिक एसिड को कहा जाता है, H2SO4 इसका फुल फॉर्म है, तो इसको अम्लों का राजा कहते हैं। कवकों का अध्ययन कहाँ क्या कहा जाता है? कवकों का अध्ययन को तो उसको कहते हैं माइकोलॉजी। आंसर सी पार्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में कौन सा जल में घुलने वाला विटामिन है इनमें से? तो विटामिन बी और सी जो होता है वह जल में घुलने वाला होता है, तो आंसर इसमें बी पार्ट हो जाएगा। ठीक है, मैथ के क्वेश्चन आप लोग कर लीजिएगा, इसका मैं PDF दे दूंगा। ठीक है, आगे हम देखते हैं इसमें जीएस के क्वेश्चन और हिंदी के। निम्नलिखित में से पुल्लिंग शब्द बताना है, कौन सा इनमें से है पुल्लिंग शब्द? तो पुल्लिंग शब्द की बात करेंगे तो पुल्लिंग शब्द हो जाएगा इसमें पानी। पानी जो है ये पुल्लिंग शब्द है, बाकी नदी, इलायची, प्यास ये सब क्या है, स्त्रीलिंग शब्द है। ठीक है, कपटी मित्र के लिए सही मुहावरा क्या हो जाएगा? तो उसके लिए होता है आस्तीन का सांप, ये सही मुहावरा इसके लिए फिट बैठता है, तो आंसर बी पार्ट हो जाएगा। विनय पत्रिका की भाषा कौन सी है? विनय पत्रिका की भाषा की बात करेंगे तो सी पार्ट हो जाएगा, ब्रज भाषा है। कौन सा शब्द भ्रमर का पर्यायवाची नहीं है? तो भ्रमर का पर्यायवाची यानी कि भंवरा का पर्यायवाची शलभ नहीं होता, तो आंसर ए पार्ट हो जाएगा। निम्नलिखित वाक्यों में से शुद्ध वाक्य कौन सा है? शुद्ध वाक्य की बात करेंगे तो इसमें श्री कृष्ण के अनेक नाम है, डी पार्ट में जो दिया गया है यह शुद्ध वाक्य है, बाकी तीनों गलत हैं। ठीक है, यहाँ पे अनेकों इसलिए गलत होगा, यहाँ पर भी अनेकों हैं, यहाँ पर भी अनेकों, तो अनेकों नहीं होता, अनेक होता है। अब 41 से 45 तक जो है पढ़कर पैसेज के क्वेश्चन का आंसर देना है। क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, why did she dress plainly. ठीक है, इसमें पूछा गया है क्वेश्चन में कि why did she dress plainly, तो इसका आंसर बताना है कि इसका आंसर क्या हो जाएगा। तो देखिए, अगर पठन गद्यांश के अनुसार अगर हम देखेंगे तो इसमें एक महिला यह मानती है कि वो कभी भी कुछ अच्छा खरीदने में समर्थ नहीं हो सकती है, इसलिए वो साधारण वेशभूषा धारण कर सकती है। तो आंसर इसमें क्या हो जाएगा, सी पार्ट। ठीक है, she had never been able to afford anything better, तो आंसर इसमें क्या हो जाएगा, सी पार्ट हो जाएगा। Why did she suffer endlessly, ठीक है, इनमें बताना है, तो इसका आंसर हो जाएगा। इसमें अगर देखेंगे तो महिला जो है इसलिए निरंतर परेशान रहती है क्योंकि उसके घर में कमी अथवा अभाव होता है, अथवा इसमें बी पार्ट हो जाएगा, because of the poorness of her house. What did she not dream of, ठीक है, इसमें बताना है। तो इसमें अगर हम देखेंगे तो पठन गद्यांश के उपरांत ज्ञात होता है कि एक महिला ऐसे व्यक्ति के बारे में स्वप्न भी नहीं देख सकती जिससे कई महिलाएं जो है विवाह करना चाहती हों, तो आंसर इसमें ए पार्ट हो जाएगा। ठीक है, men whom all women want to marry, यही आंसर इसका हो जाएगा। अगले क्वेश्चन में जो है हमें बताना सिनोनिम्स यानी कि पर्यायवाची बताना है। ठीक है, पर्यायवाची चाओस का पर्यायवाची, चाओस का पर्यायवाची क्या होगा? तो ये देखिए इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है अराजकता। ठीक है, तो इसका पर्यायवाची शब्द में अगर देखेंगे तो कन्फ्यूजन हो जाएगा, कन्फ्यूजन मीन्स अव्यवस्था, अराजकता होता है, तो ये पार्ट हो जाएगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन में एंटोनिम्स बताना है यानी कि विलोम शब्द बताना है। इसमें से विलोम क्या होगा?
तो कॉन्सिएटेड का विलोम बताना, कॉन्सिएटेड मीन्स होता क्या है? तो अभिमानी या अहंकारी, ठीक है। इसका मतलब क्या होता है? अहंकारी। अब इसका हमें विलोम बताना, अहंकारी का विलोम क्या होगा? तो अहंकारी का विलोम आडंबरहीन, शालीन, विनीत, यानी कि इसमें मॉडेस्ट जो दिया गया सी पार्ट, इसका मतलब क्या होता है? विलीन, शालीन, विनीत, दिखावा रहित, आडंबर रहित, तो आंसर सी पार्ट हो जाएगा। दिए गए विकल्पों में से बताना है इसमें से कि छेनी का जैसे जिस प्रकार संबंध मूर्तिकार से है उसी प्रकार निहाई का संबंध किससे होगा? तो इसमें अगर देखेंगे तो छेनी जो है औजार है मूर्तिकार का, उसी प्रकार निहाई जो है लोहार का औजार होता है। तो आंसर इसमें बी पार्ट हो जाएगा, ब्लैक स्मिथ। इसके बाद इसमें अगला क्वेश्चन जीएस के देखते हैं। भारत संयुक्त अरब अमीरात यानी कि यूएई व्यापक आर्थिक भागीदारी समझौता की तिथि को से आधारिक रूप से लागू होगा, कब से लागू हो गया आधिकारिक रूप से? तो ये जो तिथि लागू हुआ है ये 1 मई 2022 से लागू हो गया है। तो आंसर बी ए पार्ट हो जाएगा, 1 मई 2022। देश के पहले अनाज आधारित इथेनॉल संयंत्र की स्थापना कहाँ पर किया गया है? तो देश के पहले अनाज आधारित इथेनॉल संयंत्र की स्थापना पूर्णिया बिहार में किया गया। कहाँ पर है ये? बिहार में है, पूर्णिया बिहार में जो है किया गया है। फरवरी 2022 में भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड ने किसकी जो है अध्यक्षता में वैकल्पिक निवेश की नीति पर सलाहकार समिति का पुनर्गठन किया है? इसका मतलब सेबी, ठीक है, सेबी का नाम सुना होगा, तो इसके बारे में पूछ रहा है क्वेश्चन, तो इसका आंसर हो जाएगा इंफोसिस के सह संस्थापक हैं NR Narayan मूर्ति, तो इनकी अध्यक्षता में सारे कार्य हुए हैं, तो आंसर बी पार्ट हो जाएगा। मई 2022 में इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन ने असम के किस जिले में पायलट आधार पर मेथेनॉल मिश्रण वाला M15 जो है पेट्रोल लॉन्च किया है? तो ये जो है किस जिले में लॉन्च किया गया? तो तिनसुकिया जिले में, असम का तिनसुकिया जिला है वहाँ पर लॉन्च किया गया, तो आंसर सी पार्ट हो जाएगा। हाल ही में भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलुरु के नेतृत्व में किए गए अध्ययन में किस नदी में माइक्रोप्लास्टिक पाया गया है जिसके कारण मछलियों के विकास को प्रभावित हो रहा है? तो ये हाल ही में जो भारतीय विज्ञान संस्थान जो बेंगलुरु में उसके नेतृत्व में किए गए अध्ययन में कावेरी नदी का जो पानी है वो दूषित है और इसमें ये पाया गया है माइक्रोप्लास्टिक, ठीक है, जिसके कारण क्या होता है मछलियों के विकास में प्रभावित हो रहा है। अगला प्रश्न है, मार्च 2022 में केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने नई दिल्ली में विश्व की सबसे उन्नत तकनीक विकसित green hydrogen fuel cell electric वाहन लॉन्च किया। लॉन्च किए गए वाहन का नाम क्या है? तो इसका नाम क्या रखा गया है? इसका नाम टोयोटा मिराई रखा गया है। आंसर डी पार्ट हो जाएगा। मार्च 2022 में 5 राज्यों में विधानसभा चुनाव संपन्न हुए। विकल्प में से कौन सा राज्य 5 राज्यों में से नहीं है? तो देखिए 5 राज्यों में जो चुनाव संपन्न हो उसमें है उत्तर प्रदेश, पंजाब, गोवा, मणिपुर और उत्तराखंड, ठीक है। तो ये 5 राज्य हैं। बाकी इसमें जो सिक्किम दिया है सिक्किम गलत है, सिक्किम जो है में अभी चुनाव नहीं हुए है। अगला प्रश्न देखते हैं।
दिसंबर 2021 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गंगा एक्सप्रेसवे की आधारशिला रखी और इस एक्सप्रेसवे के संबंध में विकल्प में से कौन सा तथ्य जो है सही नहीं है। अब इसमें ऑप्शन में दिया गया है तो इसमें बताना है कौन सा सही नहीं है, ठीक है। तो देखिए 18 दिसंबर 2021 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शाहजहांपुर उत्तर प्रदेश में गंगा एक्सप्रेसवे की आधारशिला रखी थी। तो इसमें देखिए पहला जो ऑप्शन दिया गया यह सही है, ठीक है। शाहजहांपुर उत्तर प्रदेश में एक्सप्रेसवे की आधारशिला रखी। इसके बाद यह एक्सप्रेसवे मेरठ जिले से बिजौली गांव से प्रारंभ होकर प्रयागराज के जूडापुर दांडू गांव पर समाप्त होगा, ठीक है। इस एक्सप्रेसवे की लंबाई 593.947 किलोमीटर है, लगभग 994 किलोमीटर है। तो इसमें अगर देखेंगे तो इसमें और एक दिया गया है कि मेरठ जिले के बीरमती गांव से शुरू होकर वाराणसी के सीमा, तो यही गलत है, ठीक है। जबकि ये शुरुआत कहाँ से होगा? बिजौली गांव से, मेरठ जिले में बिजौली गांव और प्रयागराज जिले में जूड़ापुर गांव, तो आपका यही गलत है, ठीक है। बाकी इसके सारे ऑप्शन सही हैं। अगस्त 2021 में राष्ट्रपति की मंजूरी मिलने के बाद, यहाँ पे मिलने होगा, 127वां संविधान संशोधन विधेयक 2021 को किस अधिनियम के रूप में जो है अधिसूचित किया गया है? तो 127वां संविधान संशोधन के रूप में जो हुआ है वो 105वां संविधान संशोधन 2021 के रूप में सूचित किया गया है। तो आंसर सी पार्ट हो जाएगा। नवंबर 2021 में कौन स्वीडन की पहली महिला प्रधानमंत्री चुनी गई हैं? तो उनका नाम है मैग्डालेना एंडरसन, ठीक है, पहली महिला प्रधानमंत्री बनी है स्वीडन की। हरिप्रसाद चौरसिया क्या बजाते थे? तो हरिप्रसाद चौरसिया जो है बांसुरी वादक है, आंसर सी पार्ट हो जाएगा। द्वीप क्षेत्रों सहित भारत के समुद्र तट की कुल अनुमानित लंबाई कितनी है? तो इसमें अगर देखा जाए 7516.6 किलोमीटर लंबाई है द्वीप क्षेत्र सहित, तो आंसर सी पार्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा देश आसियान का सदस्य नहीं है इनमें से? तो आसियान के सदस्यों में अगर देखेंगे तो आसियान का फुल फॉर्म है Association of South East Asian Nation, और इसका गठन 1967 में कुल 5 सदस्यों के साथ हुआ था, Indonesia, Thailand, Philippines, Malaysia, Singapore, ठीक है, Philippines, Malaysia, Singapore, Indonesia, Thailand. और इसका मुख्यालय जकार्ता इंडोनेशिया में। वर्तमान में इसके 10 सदस्य हैं, जिनमें Indonesia, Malaysia, Philippines, Vietnam, Cambodia, Myanmar, ठीक है, थाईलैंड, सिंगापुर, ब्रुनेई, लाओस है। और इसमें अगर देखा जाएगा तो चीन सदस्यता नहीं आता, आंसर बी पार्ट हो जाएगा। बीसी राय पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो बीसी राय पुरस्कार जो है ये भारतीय चिकित्सा परिषद में दिया जाता है। आंसर क्या आ जाएगा? सी पार्ट हो जाएगा, चिकित्सा परिषद। निम्नलिखित में से दुनिया का सबसे छोटा पक्षी कौन सा है? तो सबसे छोटा पक्षी जो है उसका नाम है humming bird, answer A part हो जाएगा। धनपत राय श्रीवास्तव किस नाम से मशहूर हैं? तो इन्हें एक प्रेमचंद के नाम से जाना जाता है, आंसर ए पार्ट हो जाएगा, ठीक है। अप्रैल 2022 में मीडिया फाउंडेशन द्वारा 2021 की उत्कृष्ट महिला पत्रकार चमेली देवी पुरस्कार जो है ये किस चमेली देवी जैन पुरस्कार किसे प्रदान करने की घोषणा की गई? तो इसमें अगर देखें तो किसे दिया गया चमेली देवी जैन पुरस्कार? ठीक है, तो चमेली देवी जैन पुरस्कार की बात करेंगे तो आरिफा जौहरी को दिया गया है। ये मुंबई की हैं आरिफा जौहरी, इन्हें प्रदान किया गया है। तो आंसर डी पार्ट हो जाएगा, आरिफा जौहरी। ठीक है, किस देश ने पुरुषों की बैडमिंटन टीम प्रतियोगिता थॉमस कप 2022 खिताब जीता है? तो थॉमस कप की बात करेंगे तो ये जीता गया है भारत के द्वारा। आंसर ए पार्ट हो जाएगा, भारत। ठीक है, इंडोनेशिया को हराया है। अगला प्रश्न है, crunch time Narendra Modi national security crisis नामक पुस्तक ये किसके द्वारा लिखा गया है? तो यह लिखा गया डॉक्टर श्री राम चौलिया के द्वारा। आंसर बी पार्ट हो जाएगा। प्रतिवर्ष पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? तो पृथ्वी दिवस प्रतिवर्ष 22 अप्रैल को मनाते हैं। ठीक है, अब 71 से 75 तक गद्यांश के अनुसार क्वेश्चन देना है। गद्यांश में अंधकार किस शब्द की ओर संकेत करता है? तो इसमें अगर देखेंगे तो यह अपराधों की ओर संकेत करता है। आंसर सी पार्ट हो जाएगा। लेखक ने जो है किसे सबसे बड़ा पाप कहा है? तो लेखक ने जो है इसमें अगर देखा जाएगा तो अंधकार को स्वीकार कर लेना, ठीक है, ये सबसे बड़ा पाप कहा गया है। तो आंसर डी पार्ट हो जाएगा। जब व्यक्ति स्वयं के लिए प्रति के अन्याय शोषण विरुद्ध आवाज़ नहीं उठाता तो क्या होता है? तो इससे दूसरों के प्रति अन्याय शोषण को बढ़ावा मिलता है। ठीक है, तो आंसर आपका क्या हो जाएगा इसमें ए पार्ट हो जाएगा। अंधकार का निषेध किस ओर संकेत करता है? तो अंधकार का निषेध जो है संकेत करता है कि समाज में अन्याय शोषण तथा बुराइयां नहीं है। ठीक है, तो आंसर आपका क्या हो जाएगा इसमें डी पार्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, इस गद्यांश का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो गद्यांश के मुख्य उद्देश्य की बात करेंगे तो अन्याय और बुराइयों को दूर करने के लिए प्रेरित करना इसका मुख्य उद्देश्य है। 76 से 80 भी जो है गद्यांश को पढ़ के क्वेश्चन का आंसर देना है। तो गद्यांश को पढ़िएगा, हम क्वेश्चन की बात करते हैं। मनु को अपनी किस गलती का एहसास हुआ इनमें से? तो मनु को जो है अपनी किस गलती का एहसास हुआ? तो मनु ने डायरी में वगैरह शब्द का प्रयोग किया था, जिसके कारण उन्हें अपनी गलती का एहसास हुआ। तो इसमें आंसर ए पार्ट हो जाएगा। ठीक है, गांधी ने वगैरह शब्द पर अपनी आपत्ति क्यों जगाई? वगैरह शब्द पर गांधी ने जो है अपनी आपत्ति इसलिए जताई क्योंकि वगैरह शब्द में कार्य और विचार की स्पष्टता नहीं रहती, तो वगैरह शब्द इसलिए जो है आंसर आपका इसमें डी पार्ट हो जाएगा। ठीक है, गांधी जी ने जो है डायरी लिखने को इबादत करने जैसा क्यों कहा है? तो गांधी जी ने डायरी लिखने को इबादत करने जैसा समान करने के समान कहा क्योंकि दोनों में सच्चाई और ईमानदारी चाहिए, इससे हमें सच्चाई स्वीकार करने की शक्ति प्राप्त होती है। तो आंसर इसमें ए पार्ट हो जाएगा। डायरी लिखना महत्वपूर्ण इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि डायरी लिखने से व्यक्ति स्वयं का विश्लेषण और स्वमूल्यांकन करता है। तो आंसर बी पार्ट हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न है इसमें, गांधी जी प्रतिदिन डायरी पढ़कर क्या करते थे? तो गांधी जी प्रतिदिन डायरी पढ़कर उस पर हस्ताक्षर करते थे, ठीक है, और यह देखते थे कि व्यक्ति अपने कार्य और विचार में किस दिशा में जा रहा है। तो आंसर आपका इसमें क्या हो जाएगा? डी पार्ट हो जाएगा। अब 80 से लेकर क्वेश्चन 100 तक जो है ये मैथ के हैं, इसका मैं PDF दे दूंगा, आप लोग लगाइएगा, ठीक है। हम बात कर रहे हैं इसमें जीएस की, सिर्फ प्रैक्टिस नंबर 8 की बात करेंगे और इसमें हम देखते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, माउंट आबू स्थित मशहूर दिलवाड़ा मंदिर निम्नलिखित में से किस समुदाय का जो है पवित्र स्थल है ये? तो यह है जैन समुदाय का पवित्र स्थल, आंसर बी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। पृथ्वीराज चौहान ने जो है किससे विवाह किया था? वह उनके शत्रु जयचंद्र गहड़वाल की बेटी थी, ठीक है। तो उनका नाम बताना, तो उनका नाम था संयोगिता। आंसर क्या हो जाएगा? बी सी पार्ट, संयोगिता। चालुक्य वंश का सबसे महान शासक कौन था? चालुक्य वंश का सबसे महान शासक था पुलिकेशिन द्वितीय, आंसर बी पार्ट हो जाएगा, पुलिकेशिन द्वितीय, ठीक है। पोलो या चौगान खेलते समय निम्नलिखित किस सुल्तान की जो है मृत्यु हो गई थी? तो उसका नाम था कुतुबुद्दीन ऐबक, ठीक है। ये पोलो या चौगान कहते हैं उसको। तो पोलो खेलते समय जो है ये गिरकर घोड़े से जो है मर गया था, ठीक है। तो आंसर, और ये कब मृत्यु हुई थी इसकी? 1210 में। निम्नलिखित में से किसने जो है दीन ए इलाही धर्म जो है आरंभ किया था? तो ये चलाया गया था अकबर के द्वारा, आंसर सी पार्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन उग्रपंथी नहीं थे? इसमें से उग्रपंथी की बात करेंगे तो इनमें से गोपाल कृष्ण गोखले क्या थे? नरम दल के नेता थे, ठीक है। बाकी ये तीनों लोग जो है उग्रपंथी यानी गरम दल के नेता थे। अमृतसर संधि का पर हस्ताक्षर जो है कब किए गए? तो इस पर हस्ताक्षर 1809 में किया गया था, आंसर सी पार्ट हो जाएगा। सीमांत गांधी किसे कहा जाता था? तो सीमांत गांधी जो है खान अब्दुल गफ्फार खान को कहा जाता है, आंसर सी पार्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से किसने जो है 1935 के अधिनियम के बारे में कहा था कि एक कार है जिसमें ब्रेक तो है पर इंजन नहीं? तो ये कहा गया था जवाहरलाल नेहरू के द्वारा, आंसर ए पार्ट हो जाएगा। गणेश महोत्सव का प्रारंभ किसके द्वारा करवाया गया था? तो ये लोकमान्य तिलक ने करवाया था, आंसर इसमें बी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। यमुना नदी का उद्गम स्थान कहाँ पर है? तो यमुना नदी का उद्गम स्थल बंदरपूंछ में है, आंसर बी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। यमुना नदी कहाँ पर है? बंदरपूंछ में, यमुनोत्री हिमनद से चोटी के पास से निकलती है। निम्नलिखित में से कौन सा एक सबसे सूखा स्थान है? इनमें से सूखा स्थान की बात करेंगे तो लेह सबसे सूखा स्थान है भारत में। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, सूची 1 को सूची 2 से मिलान करना है। खनन क्षेत्र है, खनिज संपदा है। तो काला हांडी जो है ये इसमें का क्या मिलता है, कौन सा खनिज संपदा सबसे ज़्यादा है? तो ये बॉक्साइट यहाँ पर सबसे ज़्यादा प्राप्त किया जाता है। जावर में अगर देखेंगे तो जस्ता और सीसा मिलता है। कोलार की खान से सोना मिलता है। मोसाबनी की खान से तांबा मिलता है। तो इस तरीके से ये हो गया। दक्षिण एशिया का सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है?
दक्षिण एशिया का सबसे बड़ा मरुस्थल जो है वो कौन सा है? तो दक्षिण एशिया में अगर देखेंगे तो सबसे बड़ा मरुस्थल थार का मरुस्थल आ जाएगा। निम्नलिखित नदियों में से कौन सी विषुवत रेखा को दो बार काटती है? तो इनमें से अगर देखेंगे तो वो जायरे नदी है। जायरे नदी जो है विषुवत रेखा को दो बार काटती है, ठीक है। इसको कांगो नदी भी कहा जाता है। तो इसके दो नाम है, कांगो नदी या फिर जायरे नदी। ये अफ्रीका की एक प्रमुख नदी है और यह नदी नील नदी के पश्चात अफ्रीका की दूसरी सबसे बड़ी नदी है, ठीक है। तो यह विषुवत रेखा को दो बार काटती है। Next question, make in India पहल का शुभारंभ कब किया गया? मेक इन इंडिया पहल का शुभारंभ 25 सितंबर 2014 को किया गया था। तो आंसर सी पार्ट हो जाएगा। राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण बैंक यानी कि नाबार्ड की स्थापना कब की गई थी? तो नाबार्ड की स्थापना की बात करेंगे तो 1982 को किया गया था। आंसर सी पार्ट हो जाएगा, 12 जुलाई 1982 को। भारत के केंद्रीय बजट में रेल बजट किस वर्ष विलय किया गया है? तो ये हुआ है 2017 में इसका विलय। तो आंसर क्या हो जाएगा? ए पार्ट हो जाएगा, ठीक है। भारत में श्वेत क्रांति का जनक किसे कहा जाता है? तो भारत में श्वेत क्रांति का जनक जो है ये वर्गीज कुरियन को कहा जाता है। तो आंसर सी पार्ट हो जाएगा। राजकोषीय घाटा का अर्थ क्या है? राजकोषीय घाटा का अर्थ की बात करेंगे तो सरकार के कुल राजस्व और कुल व्यय के बीच का अंतर जो होता है उसे राजकोषीय घाटा कहा जाता है। भारतीय संविधान में अवशिष्ट शक्तियों का विचार किस संविधान से लिया गया है? तो अवशिष्ट शक्तियों का विचार जो है ये कनाडा के संविधान से लिया गया है। आंसर बी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। संविधान का कौन सा भाग संविधान संशोधनों से संबंधित है? तो संविधान का कौन सा भाग संविधान संशोधनों से संबंधित है इनमें से? तो इसमें अगर हम आंसर की बात करेंगे तो आंसर हो जाएगा डी पार्ट, भाग 20, ठीक है। भाग 20 जो है ये क्या है? संविधान के संशोधन से संबंधित है। उत्तर प्रदेश की प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन थी? तो उत्तर प्रदेश की प्रथम महिला मुख्यमंत्री सुचेता कृपलानी थी। राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद के सदस्य को कैसे जो है बर्खास्त कर सकते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा सी पार्ट, प्रधानमंत्री की सिफारिश पर। भारतीय संविधान के अनुसार सरकार के कितने अंग हैं? तो सरकार के अंग की बात करें इसमें भारतीय संविधान के अनुसार तो 3 अंग हैं, ठीक है। डायोप्टर निम्नलिखित में से किसकी एसआई की इकाई है या एसआई मात्रक है? डायोप्टर किसका होता है? तो डायोप्टर जो होता है लेंस की क्षमता का मात्रक होता है डायोप्टर। तो आंसर सी पार्ट हो जाएगा। यदि एक लोलक निर्वात में दोलन करता है तो इसकी समयावधि क्या होगा? समयावधि पर क्या प्रभाव पड़ा गया? तो समयावधि जो होता है यह अपरिवर्तित रहेगा अगर निर्वात में जो है दोलन करेगा, ठीक है।
निम्नलिखित में से बेकिंग सोडा का रासायनिक नाम क्या है? बेकिंग सोडा का रासायनिक नाम है sodium hydrogen carbonate, answer B part हो जाएगा। नियासिन जो विटामिन बी कॉम्प्लेक्स ग्रुप का एक विटामिन है, किसकी कमी से कौन रोग होता है? नियासिन की कमी से। तो नियासिन की कमी से पेलाग्रा रोग होता है, आंसर बी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा एक सही खाद्य श्रृंखला को दर्शाता है इनमें से? तो घास, घास के बाद घास को कीट खाता है, कीट को मेढक, मेढक को सर्प, सर्प को गरुड़। तो इस तरीके से ये बी पार्ट वाला जो है सही श्रृंखला दर्शाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न है इसमें से कवि का स्त्रीलिंग कौन सा है? कवि जो है का स्त्रीलिंग क्या होगा? तो कवि का स्त्रीलिंग होता है कवयित्री, जो किसी पार्ट में लिखा हुआ है। पैर शब्द का समानार्थी कौन सा इनमें से नहीं है? तो नौ जो है ये पैर का समानार्थी नहीं होता, बाकी सारे पैर के समानार्थी होते हैं, ठीक है। कौन सा शब्द बिजली का पर्यायवाची है? बिजली का पर्यायवाची की बात करें तो इसमें दामनी जो है ये बिजली का पर्यायवाची होता है। निम्नलिखित में से अशुद्ध वाक्य इनमें से कौन सा है? ठीक है, अशुद्ध वाक्य की बात कर रहा है तो एक गुलाब की माला खरीद लेना ये गलत है, ठीक है। गुलाब की एक माला होना चाहिए, ना कि एक गुलाब की माला। एक गुलाब की माला कैसे बनेगा? तो ये राइट आंसर डी हो जाएगा। जो युद्ध में स्थिर हो उसे क्या कहेंगे? तो उसे कहा जाता है युधिष्ठिर, तो आंसर सी पार्ट हो जाएगा। अब 41 से 45 पैसेज को पढ़ के देना है। पहला क्वेश्चन है music is often in linked to, अब किससे लिंक्ड टू होगा? तो ये म्यूजिक क्वेश्चन का आंसर इसका क्या हो जाएगा? तो मूड, ठीक है। Music is often linked to mood, तो आंसर बी पार्ट हो जाएगा। How is music in an important part of life, इस गद्यांश के अनुसार बताना कि म्यूजिक कैसे लाइफ का जो है हिस्सा है और इम्पोर्टेंट है, महत्वपूर्ण है। तो ये जो है it makes us feel different emotions, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ए पार्ट हो जाएगा। Which of the statement is true, इसमें से बताना कौन सा स्टेटमेंट जो है ट्रू है इस गद्यांश के अनुसार। तो all forms of music may have therapeutic effect, तो आंसर आपका इसी डी पार्ट हो जाएगा, यही सही है। सिनोनिम्स बताना है यानी कि पर्यायवाची बताना है। एम्पल का पर्यायवाची क्या होगा? ठीक है, एम्पल का पर्यायवाची बताना है क्या होगा, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? एम्पल का सफिशियंट हो जाता है। एम्पल मीन्स प्रचुर होता है, यानी कि प्रचुर या फिर अधिकता, इसका जो भी कह लीजिए। और इसका जो है सफिशियंट क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा सिनोनिम्स होगा, पर्यायवाची होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन में एंटोनिम्स बताना है। बारबरिक का एंटोनिम्स बताना है। बारबरिक मीन्स होता है असभ्य, ठीक है, यानी कि क्रूर, असभ्य, बर्बर, जंगली, ये सब बारबरिक का जो है उदाहरण अर्थ होता है। तो इसका एंटोनिम्स यानी विलोम शब्द क्या हो जाएगा? तो सिविलाइज्ड इसका विलोम शब्द हो जाएगा। सिविलाइज्ड में सभ्य, ठीक है, शिक्षित, शिष्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन में दिया गया है कि खराब का संबंध जैसे अच्छा है तो खानाबदोश का संबंध किससे होगा? तो जिस प्रकार खराब शब्द का विलोम जो अच्छा होता है उसी प्रकार खानाबदोश का विलोम आबाद होगा। आंसर ए पार्ट हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद आप देखते हैं फिर अगला क्वेश्चन, जून 2022 में भारतीय प्रबंधन संस्थान ने देश का पहला कृषि भूमि मूल्य सूचकांक लॉन्च किया है और किस भारतीय संस्थान के द्वारा लॉन्च किया गया है यह बताना है, ठीक है। तो इसमें अगर हम आंसर की बात करेंगे तो ये भारतीय प्रबंधन संस्थान IIM Ahmedabad द्वारा ये लॉन्च किया गया है, तो आंसर ए पार्ट हो जाएगा। फरवरी 2022 में शुरू किए गए सार्वभौमिक टीकाकरण कार्यक्रम सघन मिशन इंद्रधनुष 4.0 को राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों में कितने जिलों में जो संचालित किया जाएगा? तो ये जो है 7 फरवरी 2022 को लॉन्च किया गया। केंद्रीय मंत्री डॉक्टर मनसुख मांडविया ने सार्वभौमिक टीकाकरण कार्यक्रम सघन मिशन इंद्रधनुष 4.0 की शुरुआत की और इस मिशन के तहत जो है देश के 33 केंद्र शासित राज्यों में जो है 416 जिलों में जो है ये किया जा रहा है। तो आंसर इसका राइट सी पार्ट हो जाएगा। फरवरी 2022 में किस सुरंग को 10,000 फीट की अधिक ऊंचाई पर स्थित सबसे लंबी राजमार्ग सुरंग के रूप में वर्ल्ड बुक ऑफ रिकॉर्ड द्वारा मान्यता प्रदान किया गया? तो ये प्रदान किया गया है अटल सुरंग को। आंसर टी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। हेनले एवं पार्टनर्स के द्वारा जारी हेनले पासपोर्ट सूचकांक 2022 Q3 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ? तो इसमें भारत का स्थान है 87वां। फर्स्ट स्थान पर कौन सा है? जापान, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मई 2022 में किस देश को association of Asian election authorities का अध्यक्ष चुना गया? तो ये अध्यक्ष किसे चुना गया है? तो अध्यक्ष चुना गया है भारत को, ठीक है। इसमें आंसर क्या हो जाएगा? भारत। भारत को चुना गया अध्यक्षता, आंसर डी पार्ट हो जाएगा। मई 2022 में किसे नियो बैंकिंग स्टार्टअप भारत का 100वां यूनिकॉर्न बन गया? तो 100वां यूनिकॉर्न जो बना है ओपन नामक जो है नियो बैंकिंग स्टार्टअप जो है भारत का 100वां यूनिकॉर्न बन गया है और यह neo banking startup Bengaluru Karnataka में स्थित है। तो इसमें आंसर आपका क्या हो जाएगा? B part open. अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी की एक रिपोर्ट के अनुसार भारत वर्ष 2026 तक विश्व के तीसरे सबसे बड़े एथेनॉल उपभोक्ता के रूप में किस देश को पीछे छोड़ देगा? तो अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी की एक रिपोर्ट के अनुसार भारत वर्ष जो है 2026 तक विश्व के तीसरे सबसे बड़े इथेनॉल उपभोक्ता के रूप में चीन को जो है पीछे छोड़ देगा। तो आंसर ए पार्ट हो जाएगा। उत्तर प्रदेश के किस शहर में स्किल इंडिया अंतर्राष्ट्रीय केंद्र की स्थापना की जाएगी? तो ये वाराणसी शहर में किया जा रहा है, सी पार्ट हो जाएगा। नवंबर 2021 में भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पूर्वांचल एक्सप्रेसवे का उद्घाटन किया और इसके संबंध में कौन सा विकल्प गलत है? तो देखिए इसमें अगर देखेंगे तो 16 नवंबर 2021 को इसका उद्घाटन किया गया था और इस एक्सप्रेसवे की लंबाई 340 किलोमीटर, ये भी सही है। यह एक्सप्रेसवे जो है बलिया गांव के मंदरिया गांव तक बना, बलिया के मंदरिया गांव तक बनाया गया है। जबकि यह जो है एक्सप्रेस जो है लखनऊ जिले में लखनऊ सुल्तानपुर रूट स्थित चांद सराय गांव से प्रारंभ होती है और गाजीपुर जिले के हैदरिया गांव में समाप्त होता है। तो इस तरीके से इसमें क्या हो जाएगा, ये चीज़ें गलत दिया गया है। सी पार्ट तो आपको गलत ही बताना था, तो सी पार्ट ही गलत हो जाएगा। और इस एक्सप्रेस वे सुल्तानपुर जिले में एक हवाई पट्टी निर्मित की जाएगी जो कि ये सही है। कितने किलोमीटर की होगी? तो 3.2 किलोमीटर की लंबी हवाई पट्टी होगी। तो इस तरीके से इसका आंसर क्या हो जाएगा, सी पार्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। टोक्यो ओलंपिक 2020 में भारतीय पदक विजेताओं के संबंध में विकल्प कौन सा गलत है इसमें से? तो देखिए टोक्यो ओलंपिक 2020 में भारत की तरफ से पहला पदक जो है रजत पदक जीता गया था साईखोम मीराबाई चानू के द्वारा महिलाओं की भारोत्तोलन स्पर्धा के 49 किलोग्राम भार वर्ग में जीता था। तो भारत की तरफ से पहला पदक लवलीना बोरगोहेन ने जीता था, तो ये गलत हो जाएगा यही, ठीक है। जबकि मीराबाई चानू ने पहला पदक जीता था। बाकी सारे सही हैं। पीवी सिंधु ने महिलाओं की बैडमिंटन स्पर्धा में एकल वर्ष में कांस्य पदक जीता। भारतीय पुरुष टीम की हॉकी टीम ने जो है हॉकी स्पर्धा में कांस्य पदक जीता। नीरज चोपड़ा ने पुरुष भाला फेंक में स्वर्ण पदक जीता। ये तीनों सही हैं। अबू धाबी किसकी राजधानी है? अबू धाबी राजधानी पूछा गया तो अबू धाबी जो है संयुक्त अरब अमीरात की राजधानी है। आंसर ए पार्ट हो जाएगा। पुष्कर मेला कहाँ पर आयोजित होता है? पुष्कर मेला जो है ये राजस्थान में आयोजित होता है। आंसर डी पार्ट हो जाएगा। राष्ट्रीय रेल संग्रहालय ये कहाँ पर है? तो राष्ट्रीय रेल संग्रहालय जो है ये नई दिल्ली में स्थित है और आंसर ए पार्ट हो जाएगा, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा पुरस्कार उपन्यास के लिए दिया जाता है? तो उपन्यास के लिए जो है बुकर पुरस्कार प्रदान किया जाता है। आंसर बी पार्ट हो जाएगा, बुकर पुरस्कार। 1084 की माँ पुस्तक के लेखक कौन है? 1084 की माँ के पुस्तक के लेखक कौन है? तो इस पुस्तक के लेखिका हैं ज्ञानपीठ पुरस्कार महाश्वेता देवी, ठीक है। भारतीय संसद में कितने सदन है? तो भारतीय संसद में दो सदन होते हैं, राज्यसभा और लोकसभा, ठीक है। 57वां ज्ञानपुरुष पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? 57। तो ये प्रसिद्ध कोंकणी उपन्यासकार दामोदर मावजो को दिया गया है, तो आंसर ए पार्ट हो जाएगा, ठीक है। और 56वां पुरस्कार इन्हें प्रदान किया गया नीलमणि फूकन जूनियर को। नेक्स्ट क्वेश्चन, मार्च अप्रैल 2022 में इटली में आयोजित 45वीं विश्व ब्रिज चैंपियनशिप में सीनियर टीम श्रेणी में किस देश ने जो है रजत पदक इसमें से जीता है? तो इसमें अगर हम देखेंगे तो भारत ने रजत पदक जीता है, आंसर बी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। गणतंत्र दिवस परेड 2022 में किस राज्य की झांकी को सर्वश्रेष्ठ झांकी का पुरस्कार प्रदान किया गया? तो वो उत्तर प्रदेश की झांकी को सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार प्रदान किया गया, तो आंसर इसमें ए पार्ट हो जाएगा। जनवरी 2022 में संपन्न टाटा स्टील शतरंज 2022 के चैलेंजर्स वर्ग का खिताब किसके द्वारा जीता गया? तो ये जो है नीदरलैंड में आयोजित टाटा स्टील शतरंज के चैलेंज वर्ग का खिताब भारत के अर्जुन एरिगेसी ने जीता है, तो अर्जुन एरिगेसी हो जाएगा इसका आंसर।
अब 71 से 75 जो है गद्यांश अनुसार क्वेश्चन है, देखते हैं इस गद्यांश का मूल कथन क्या है। तो इस गद्यांश का मूल कथन है निःशस्त्रीकरण और विश्व शांति। गद्यांश को पढ़ने के बाद इसका यह निकलता है, ठीक है। भयंकर विनाशकारी आधुनिक शस्त्रास्त्रों के बनाने की प्रेरणा किसने दिया था? तो ये जो है द्वितीय महायुद्ध में अमेरिका ने जापान को पराजित कर दिया। इस सफलता ने अन्य देशों को भयंकर विनाशकारी आधुनिक शस्त्रास्त्रों को बनाने की प्रेरणा दी थी, ठीक है। तो इसमें एंकर क्या हो जाएगा? जापान पर गिराए गए अणुबम से आंसर आपका इसमें सी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। एटम बम की अपार शक्ति का प्रथम अनुभव किसे हुआ? तो एटम बम की अपार शक्ति का प्रथम अनुभव जापान की अजय शक्ति की पराजय से हुआ था। तो जापान की अजय शक्ति की पराजय से हुआ था, ठीक है। बड़े बड़े देश आधुनिक विनाशकारी शस्त्रास्त्र क्यों बना रहे हैं? क्योंकि पारस्परिक भय के कारण जो है ये बना रहे हैं। तो आंसर डी पार्ट है कि कहीं युद्ध ना हो जाए। आधुनिक युद्ध भयंकर और विनाशकारी होते हैं क्योंकि आधुनिक युद्ध भयंकर और विनाशकारी होते हैं क्योंकि अधिकांश जनता और उसकी संपत्ति जो है नष्ट हो जाती है। तो आंसर बी पार्ट हो जाएगा। 76 से 80 तक जो है भी गद्यांश पढ़कर देना है। किसी भी स्थिति को बदलने के लिए कैसे लोगों की ज़रूरत होती है? तो उपयुक्त गद्यांश से स्पष्ट है कि जिनके दिल में लगन होती है वह किसी भी स्थिति को बदल सकते हैं। तो आंसर इसका डी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। अंग्रेजी पढ़े लिखे ही अच्छे प्रयोग कर सकते हैं, और यह कथन किसके द्वारा कहा गया? तो अंग्रेजी पढ़े लिखे ही अच्छे प्रयोग कर सकते हैं, यह कथन भाषिक पूर्वाग्रहों से ग्रसित है। आंसर सी पार्ट हो जाएगा। उपयुक्त अनुच्छेद में सूरत का अर्थ क्या होगा? सूरत के अर्थ की बात करें सूरत का अर्थ स्थिति होता है, आंसर सी हो जाएगा, ठीक है। लेखक का उद्देश्य क्या है? लेखक का क्या उद्देश्य है? लेखक का उद्देश्य की बात करेंगे तो स्थितियों में बदलाव लाना लेखक का उद्देश्य है। सामान्यतः लोग अच्छे परिणाम क्यों चाहते हैं? तो सामान्यतः लोग अच्छे परिणाम इसलिए चाहते हैं क्योंकि धनार्जन के लिए जो है अच्छे परिणाम चाहते हैं, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा? धनार्जन के लिए। अब क्वेश्चन 80 से लेकर 100 तक जो है टोटल ये मैथ के क्वेश्चन, तो आप लोग इसको देखिएगा, मैं PDF दे दूंगा। अब हम लोग देखते हैं प्रैक्टिस सेट नंबर 9 का पहला क्वेश्चन, जिसमें सूची 1 को सूची 2 से मिलान करना है। पहला ऑप्शन में दिया गया हड़प्पी सभ्यता और इस दिए गए स्थिति, ठीक है। अब इसमें देखना है कि हड़प्पी सभ्यता कहाँ पर स्थित है। इसमें तो मांडा की बात करेंगे तो मांडा कहाँ पर स्थित है? जम्मू कश्मीर में स्थित है, ठीक है। दैमाबाद कहाँ पर स्थित है? दैमाबाद जो है ये महाराष्ट्र में पड़ता है। कालीबंगा कहाँ है? कालीबंगा राजस्थान में है। और राखीगढ़ी जो है हरियाणा में है। तो इस तरीके से इसका मिलान हो गया। अगला क्वेश्चन है उपनिषद पुस्तकें हैं किस पर आधारित? उपनिषद जो पुस्तकें हैं तो उपनिषद जो है दर्शन पर आधारित हैं, ठीक है। चोलों की राजधानी थी, चोलों की राजधानी कहाँ पर थी? चोलों की राजधानी तंजौर में थी। आंसर क्या हो जाएगा? डी पार्ट हो जाएगा, तंजौर, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में कौन सा एक सुमेलित नहीं है इनमें से?
सुमेलित नहीं, कौन सा नहीं सुमेलन है? तो दीवान रियासत जो है बलबन के द्वारा जो बनाया गया, ये गलत लिखा है, ठीक है। दीवान ए रियासत जो है अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा ये निर्माण करवाया गया था, ठीक है। और ये बाजार नियंत्रण विभाग था। बाकी दीवान मुस्तकराज अलाउद्दीन खिलजी, दीवान अमीर कोही मोहम्मद बिन तुगलक, दीवान खैरात फिरोज तुगलक द्वारा निर्माण करा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित यूरोपीय शक्तियों ने भारतीय व्यापार में समय समय पर प्रवेश किया। अब कौन कौन से पहले आए, इसके बाद में कौन है, फिर बाद में कौन है, इस तरीके। तो अगर हम क्रम के अनुसार अगर देखेंगे तो सबसे पहले पुर्तगाली आए थे, ठीक है। इसके बाद आए थे डच, ठीक है। इसके बाद आए थे अंग्रेज, फिर आए थे लास्ट में फ्रांसीसी। तो इस तरीके से पहले स्थान पर पुर्तगाली, यानी कि 4 2 1 3, 4 2 1 3 बी पार्ट इसका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, 1857 की स्वाधीनता संग्राम का प्रतीक क्या था? तो 1857 में स्वाधीनता संग्राम का प्रतीक था कमल और रोटी, ठीक है। अब इसमें से मिलान करना है, अभिनव भारत, अनुशीलन समिति, गदर पार्टी, स्वराज पार्टी। तो ये किसके द्वारा शुरुआत किया गया? अभिनव भारत की शुरुआत BD Savarkar के द्वारा किया गया, तो इसका आंसर चौथा हो जाएगा। अनुशीलन समिति जो है अरविंद घोष के द्वारा लाया गया। गदर पार्टी की स्थापना लाला हरदयाल द्वारा और स्वराज पार्टी CR दास से संबंधित है, ठीक है। तो इस तरीके से मिलान हो गया। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, इनमें से किसने बंगाल के विभाजन जो 1905 में हुआ था इसके विरोध में हुए आंदोलन का नेतृत्व किया था? तो इसमें अगर हम देखेंगे तो इसमें सुरेंद्र नाथ बनर्जी जो थे उन्होंने जो है क्या किया था, नेतृत्व किया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अखिल भारतीय हरिजन संघ की स्थापना किसके द्वारा किया गया? तो ये किया था महात्मा गांधी ने। आंसर इसका ए पार्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस अधिनियम के द्वारा अंग्रेजों ने भारत में सर्वप्रथम परोक्ष निर्वाचन प्रणाली की शुरुआत की? तो 1892 अधिनियम के द्वारा शुरुआत किया गया। संसार का सबसे बड़ा द्वीप है, संसार का सबसे बड़ा द्वीप इनमें से ग्रीनलैंड है, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा? बी पार्ट हो जाएगा। विश्व की सर्वाधिक लंबी पर्वत श्रृंखला इनमें से कौन सी है? तो वो है एंडीज पर्वत। आंसर बी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। अब इसमें मिलान करना फिर उकाई कहाँ पर है, पतरातू कहाँ पर है, पेंच और डाभोल, ठीक है। तो इसमें अगर देखेंगे तो उकाई जो है स्थल, ये सब स्थल है और राज्य दिया गया है। तो उकाई कहाँ पर है? गुजरात में है, ठीक है। पतरातू कहाँ पर है? झारखंड में है। पेंच कहाँ पर है? पेंच मध्य प्रदेश में, ठीक है। डाभोल कहाँ पर है? महाराष्ट्र में है। अगला प्रश्न, अगला क्वेश्चन है, सूची 1 को सूची 2 से मिलान करना है, परियोजना और नदी है, ठीक है। भाखड़ा नागल बांध ये कहाँ पर है? भाखड़ा परियोजना ये सतलुज नदी पर है। हीराकुंड परियोजना ये किस नदी पर है? तो महानदी पर है। इडुक्की परियोजना ये किस नदी पर है? तो ये पेरियार नदी पर है। और नागार्जुन सागर ये किस पर है? तो ये कृष्णा नदी पर है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें भी मिलान करना है, पर्वतीय दर्रा और राज्य दिया गया है, इसको भी मिलाते हैं। बुमला दर्रा ये कहाँ पर है? ये अरुणाचल प्रदेश में है। जेलेपला दर्रा ये कहाँ पर है? सिक्किम में है। और मुलिंग ला दर्रा ये उत्तराखंड में है। सिपकीला दर्रा जो है ये कहाँ पर है? हिमाचल प्रदेश में है। तो इस तरीके से इसका आंसर जो बी पार्ट सही हो जाएगा। 1991 नई आर्थिक नीति में अपनाई गई मुख्य रणनीति क्या थी? तो उदारीकरण, निजीकरण और वैश्वीकरण, ये तीनों नीतियां अपनाई गई थी। तो आंसर डी पार्ट हो जाएगा, उपयुक्त सभी। ऑपरेशन फ्लड का संबंध निम्नांकित में से किससे है? तो ऑपरेशन फ्लड जो है ये दुग्ध उत्पादन से संबंधित है और श्वेत क्रांति के जनक डॉक्टर वर्गीज कुरियन के द्वारा जो है ऑपरेशन फ्लड की शुरुआत किया गया था। आंसर इसमें बी पार्ट हो जाएगा। भिलाई स्टील संयंत्र एक है, क्या है एक भिलाई स्टील संयंत्र जो है? तो ये एक सार्वजनिक उपक्रम है, ठीक है। मेक इन इंडिया कार्यक्रम का लोगो है, मेक इन इंडिया कार्यक्रम का लोगो जो है एक शेर है, तो आंसर ए पार्ट हो जाएगा। आबिद हुसैन समिति का संबंध किससे था? आबिद हुसैन समिति का संबंध जो है ये लघु उद्योग से संबंधित है, आंसर बी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ग्राम पंचायत में निर्वाचित प्रतिनिधियों का कार्यकाल कितना होता है? तो ग्राम पंचायत में निर्वाचित प्रतिनिधियों का कार्यकाल 5 वर्ष होता है। वर्ष 2000 में निम्न में से किस राज्य का गठन नहीं हुआ था इनमें से? तो राइट आंसर की बात करें तो तेलंगाना हो जाएगा, ठीक है। तेलंगाना का गठन 2014 में हुआ है। किसी भारतीय राज्य की प्रथम महिला राज्यपाल कौन थी इनमें से? तो किसी भारतीय राज्य की प्रथम महिला राज्यपाल की बात करेंगे तो सरोजिनी नायडू हो जाएगा। राष्ट्रपति पद में रिक्त की स्थिति में उपराष्ट्रपति अधिकतम कितनी अवधि के लिए राष्ट्रपति के तौर पर कार्य कर सकता है? तो वो 6 महीने तक कार्य कर सकता है। आंसर बी पार्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से क्या भारत के संविधान की इसमें से विशेषता नहीं है? तो विशेषता नहीं की बात कर रहा है तो एकात्मक प्रणाली की विशेषता नहीं, यहाँ पर संघात्मक प्रणाली है, ठीक है। तो आंसर डी पार्ट हो जाएगा। ध्वनि जो है निम्नलिखित में से किस माध्यम से तीव्रता से गुजरती है? तो ध्वनि जो है ठोस माध्यम में तीव्रता से गुजरती है, तो आंसर इसमें बी पार्ट हो जाएगा, ठोस। इमली में मौजूद अम्ल का नाम बताना है, तो इमली में जो मौजूद अम्ल होता है उसको टार्टरिक एसिड कहते हैं, तो बी पार्ट हो जाएगा। नमक का रासायनिक नाम सोडियम क्लोराइड, सॉरी सोडियम क्लोराइड, ठीक है। नमक का रासायनिक नाम सोडियम क्लोराइड। निम्नलिखित में से किस विटामिन को रेटिनॉल भी कहा जाता है? तो रेटिनॉल किसको कहते हैं? विटामिन ए को कहा जाता है, ठीक है। लौंग किससे प्राप्त होता है? लौंग जो होता है वो फूल की कली होती है, तो आंसर डी पार्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है पवन का संधि विच्छेद क्या है? पवन का संधि विच्छेद की बात कर रहा है तो पो प्लस अन होता है पवन का संधि विच्छेद, ठीक है। शुद्ध वर्तनी का इसमें से चयन करना है, कौन सा हो जाएगा? शुद्ध वर्तनी इसमें देखा जाएगा तो जो सी पार्ट में लिखा अस्पृश्यता, ये सही रूप से लिखा सी पार्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से एक शब्द की वर्तनी अशुद्ध है, इनमें से किसकी वर्तनी अशुद्ध है? तो आजीविका की वर्तनी इसमें अशुद्ध है, ठीक है। आजीविका क्या है, गलत तरीके से इसमें लिखा हुआ है। आजीविका का अगर हम लिखेंगे तो आ जी वी का आजीविका इस तरीके से लिखा जाएगा। महल के भीतरी भाग को किस शब्द में जानते हैं? तो महल का जो भीतरी भाग होता है उसको अंतःपुर कहा जाता है, सी पार्ट हो जाएगा। ऋजु का विलोम क्या होता है? ऋजु का विलोम होता है वक्र, ठीक है, वक्र होता है, आंसर सी पार्ट हो जाएगा। अब 41 से 45 पैसेज के अनुसार क्वेश्चन का आंसर देना है।
पहला क्वेश्चन अगर देखते हैं गद्यांश का, तो approximately half of India 1.2 billion people are under the age of, कितने मतलब 1.2 बिलियन पीपल जो हैं वो किस एज के ग्रुप वाले हैं ये बताना है। तो ये जो है जनसंख्या की आबादी जो है 26 वर्ष की अवस्था के नीचे की है भारत की, तो आंसर इसमें बी पार्ट हो जाएगा 26 वर्ष, ठीक है। और इसमें जो है गद्यांश आप पढ़ेंगे तो इसका यही आंसर निकलेगा। इसमें इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, what are the reason for higher number of suicide rates among the youth in India. तो अगर इसको आप गद्यांश पढ़ेंगे तो इसमें भारत में जो है प्रति 1 लाख लोगों पर 35.5 युवा आर्थिक, सामाजिक और भाव प्रधान स्रोतों की कमी अथवा अभाव के कारण क्या होता है आत्महत्या कर लेते हैं, और जिस प्रकार आत्महत्या की दर क्या होती है अधिक होती है। तो इसमें सी पार्ट हो जाएगा, लैक ऑफ इकोनॉमिक, सोशल और इमोशनल रिसोर्सेज, ठीक है। By which year India will become the youngest country in the world, किस सन में इसमें बताना है कि वर्ष 2020 में भारत सबसे युवा देश के बन जाएगा, ये इस तरीके से गद्यांश के अनुसार ये कहा गया, तो आंसर डी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन में सिनोनिम्स बताना है। कॉम्प्लिकेटेड का सिनोनिम्स यानी कि पर्यायवाची क्या होता है, तो कॉम्प्लिकेटेड मीन्स होता है पेचीदा यानी कि जटिल, तो इसका सिनोनिम्स यानी कि पर्यायवाची हो जाएगा कॉम्प्लेक्स, जो कि सी पार्ट में दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन में एंटोनिम्स यानी कि विलोम बताना है। एरोगेंस का विलोम क्या होगा, तो एरोगेंस मीन्स होता है घमंड। अब एरोगेंस का विलोम क्या होगा, तो एरोगेंस का विलोम हो जाएगा ह्यूमिलिटी, ठीक है। ह्यूमिलिटी जो कि ए पार्ट में दिया गया है, ह्यूमिलिटी मीन्स विनय, नम्रता या फिर विनम्रता। अगला क्वेश्चन है, डेसिबल का जिस प्रकार संबंध ध्वनि से है उसी प्रकार एम्पियर का संबंध किससे होगा ये बताना है। तो एम्पियर का संबंध उसी प्रकार विद्युत धारा से हो जाएगा, ठीक है। विद्युत धारा का मात्रक एम्पियर, ध्वनि का मात्रक डेसिबल होता है, इस तरीके से इसमें दिया गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जून 2022 में कौन जो है भारतीय प्रेस परिषद की पहली महिला अध्यक्ष बनी है? तो जून 2022 में अगर हम देखेंगे तो भारतीय प्रेस की पहली महिला अध्यक्ष जो है रंजना प्रसाद प्रकाश देसाई बनी है। तो आंसर सी पार्ट हो जाएगा, रंजना प्रकाश देसाई, ठीक है। किस भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान IIT के द्वारा भारत में जल समस्या को हल करने के लिए एक्वा मैप नामक एक नए अंतर अनुशासनात्मक जल प्रबंधन और नीति केंद्र की स्थापना किया गया है? तो ये किया गया है मद्रास, IIT Madras के द्वारा। आंसर ए पार्ट हो जाएगा, ठीक है। भारत का पहला ग्रेफीन नवाचार केंद्र किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? तो भारत का पहला ग्रेफीन नवाचार केंद्र त्रिचूर, केरल में, ठीक है, केरल के त्रिशूर में जो है स्थापित किया जाएगा। हाल ही में कौन भारतीय अभिनेत्री फ्रांस की फैशन कंपनी लुइस वीटन की पहली भारतीय ब्रांड एम्बेसडर बनी है? तो उनका नाम है Deepika Padukone. Answer D part हो जाएगा। किस शहर में भारत का पहला बायोगैस से चलने वाली EV charging station चालू किया गया है? तो ये चालू किया गया है हाजी अली के पास चालू किया गया है। कहाँ पर पड़ता है ये जो है घरेलू कमरे को तो मुंबई में ये जो है स्टार्ट किया गया है, तो आंसर सी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। जनवरी 2022 में प्रसिद्ध कथक नर्तक बिरजू महाराज यानी बृज मोहन नाथ मिश्रा का निधन हो गया। ये किस घराने से संबंधित थे? तो इनका निधन हुआ ये लखनऊ के कालका बिंदादीन घराने से संबंधित थे। आंसर बी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न है, 22 मार्च 2022 को केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत द्वारा विश्व जल दिवस के अवसर पर शुरू किए गए अभियान का नाम क्या है? तो जल शक्ति मंत्री जो 22 मार्च को विश्व जल दिवस मनाया जाता है उसके अब जो है दिवस के अवसर पर जो है अभियान शुरुआत किया गया है इनके सुजलाम 2.0, ठीक है, सुजलाम 2.0 अभियान शुरुआत किया गया है, तो आंसर डी पार्ट हो जाएगा। जून 2022 में कौन केंद्र शासित या राज्य प्रदेश एक राष्ट्र एक राशन कार्ड योजना को लागू करने वाला देश का 36वां राज्य बन गया है? तो उस राज्य का क्या नाम है? तो असम, ठीक है, असम जो है 36वां राज्य बन गया है। फरवरी 2022 में केंद्र सरकार ने ग्रीन हाइड्रोजन ग्रीन अमोनिया नीति का अनावरण किया और इस नीति के तहत ग्रीन हाइड्रोजन और ग्रीन अमोनिया के उत्पादकों को कितनी अवधि तक अंतर्राज्यीय पारेषण शुल्क से छूट मिलेगी? तो इसमें अगर देखा जाएगा तो 25 वर्ष की अवधि तक इसमें छूट दिया जाएगा। आंसर डी पार्ट हो जाएगा। मई 2022 में किस भारतीय पत्रकार को मरणोपरांत पुलित्जर पुरस्कार 2022 प्रदान करने की घोषणा किया गया? तो पुलित्जर पुरस्कार की बात करेंगे तो पत्रकारिता की फीचर फोटोग्राफी श्रेणी में जो है सना इरशाद भट्ट और अदनान आबैदी और अमित दावे के साथ दानिश सिद्दीकी को पुरस्कार प्रदान किया गया। तो इसमें आंसर हो जाएगा बी पार्ट, दानिश सिद्दीकी, ठीक है। लोसार उत्सव किस जनजाति के लोगों के द्वारा मनाया जाता है? तो लोसार उत्सव की बात करेंगे तो ये मोनपा जनजाति के द्वारा मनाया जाता है, ठीक है। लखनऊ किसकी राजधानी है? तो उत्तर प्रदेश की। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से एमनेस्टी इंटरनेशनल किससे संबंधित है? एमनेस्टी इंटरनेशनल की बात करेंगे तो मानवाधिकार से संबंधित है। आंसर ए पार्ट हो जाएगा। विष्णु शर्मा द्वारा रचित पशुओं पर आधारित नीति कथाओं के प्रसिद्ध संग्रह का नाम क्या है? तो जो प्रसिद्ध संग्रह उनका नाम है पंचतंत्र। आंसर सी पार्ट हो जाएगा। मैड्रिड किसकी राजधानी है? मैड्रिड जो है ये किसकी राजधानी है? मैड्रिड जो है स्पेन की राजधानी है। स्पेन की राजधानी का नाम क्या है? मैड्रिड है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कर्नाटक की संसदीय सीटों की संख्या कितनी है? कर्नाटक में संसदीय सीटों की संख्या टोटल 12 है। प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? तो ये 8 मार्च को मनाया जाता है। आंसर क्या हो जाएगा? 8 मार्च, ठीक है। बिरसा मुंडा जनजातीय नायक नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखा गया है? तो बिरसा मुंडा जनजातीय नामक जो नायक नामक पुस्तक जो है प्रोफेसर आलोक चक्रवाल के द्वारा लिखा गया है। वर्ष 2021 का World Games athlete of the year पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? तो athlete of the year, athlete World Games athlete of the year पुरस्कार जो है ये पुरुष हॉकी टीम के गोलकीपर PR Sreejesh को प्रदान किया गया। नोबेल पुरस्कार के विजेताओं के संबंध में कौन सा कथन इसमें से गलत है? गलत कथन की बात करेंगे तो इसमें से कौन सा गलत हो जाएगा?
गलत इसमें अगर देखेंगे, देखिए अर्थशास्त्र में अगर देखेंगे तो 2021 में David Card, Joshua D Angrist और गुइडो डब्ल्यू एम्बेंसेस को दिया गया है, तो यह सही है। शांति के क्षेत्र में मारिया रेसा और दमित्री मुरातोव को दिया गया, यह भी सही है। साहित्य के क्षेत्र में अब्दुल रज्जाक गुरनाह को दिया गया, यह भी सही है। चिकित्सा के क्षेत्र में बेंजामिन लिस्ट, डेविड मैकमिलन को दिया गया, यह गलत है। ठीक है, तो आपका आंसर राइट इसमें क्या हो जाएगा, डी पार्ट हो जाएगा, जो कि गलत है। ठीक है, चिकित्सा का जो क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार जो दिया गया है डेविड जूलियस और आर्डम पटापोसियन को दिया गया है। ठीक है, तो इसमें जो दिया गया है वो गलत दिया गया है। अब गद्यांश को पढ़ के क्वेश्चन का आंसर देना है, देखते हैं गद्यांश और इसके बाद इसका क्वेश्चन का आंसर। लेखिका के अनुसार अपनी बात कहने के संदर्भ में लेखिका सबसे महत्वपूर्ण क्या है? तो लेखिका के अनुसार अपनी बात कहने के संदर्भ में सबसे महत्वपूर्ण बात कहने का तरीका है। आंसर इसमें डी पार्ट हो जाएगा। ठीक है, संवाद तभी सार्थक होता है जब क्या होता है, जब कहने सुनने वाला जो है सक्रिय हो। खामोशी ही बोलने लगती है, इसका अभिप्राय क्या है, इसका अर्थ क्या है, खामोशी ही बोलने लगती है? तो इसका अभिप्राय है कि जब कुछ बच्चे धीरे धीरे बोलना बंद करते थे तो बाकी बच्चों को पता चल जाता है कि उन्हें भी शांति होना है। तो आंसर इसमें सी पार्ट हो जाएगा। लेखिका के अनुसार इसे बताना है, तो लेखिका के अनुसार एक शिक्षक अपने बच्चों को बहुत अच्छी तरह जानता है। ठीक है, महत्वपूर्ण शब्द है, महत्वपूर्ण कौन सा शब्द है? तो महत्वपूर्ण जो है एक यौगिक शब्द होता है। आंसर बी पार्ट हो जाएगा। ठीक है, महत्व प्लस पूर्ण दो शब्दों के योग से मिलकर महत्वपूर्ण बनता है, इसलिए यौगिक शब्द। फिर गद्यांश को पढ़ के देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, गद्यांश पढ़ लीजिएगा। सत्य की अवधारणा होती है, सत्य की अवधारणा किससे होती है? तो सत्य की अवधारणा गद्यांश के आधार पर सत्य की अवधारणा सार्वभौमिक, अमूर्त और द्वैधात्मक होती है। बुद्धिजीवी के कार्यकलापों में नैतिक आयाम कब जुड़ता है? तो गद्यांश के आधार पर बुद्धिजीवी के कार्यकलापों में नैतिक आयाम तब जुड़ता है जब वह क्या होना चाहिए इसकी परिकल्पना करता है। ठीक है, वस्तुपरक ज्ञान होता है। वस्तुपरक ज्ञान क्या होता है? तो वस्तुपरक ज्ञान जो है वस्तु पर आधारित ज्ञान होता है। तो आंसर इसमें क्या हो जाएगा, बी पार्ट। बुद्धिजीवी अन्य तत्ववेत्ताओं के किस प्रकार अलग है? बुद्धिजीवी की बात कर रहा है तो बुद्धिजीवी जो है तटस्थता पर जोर देने के कारण अन्य तत्ववेत्ताओं पर किसे अलग है, तटस्थता पर जोर देता है। आंसर बी पार्ट हो जाएगा। ठीक है, बुद्धि प्रज्ञा में कब रूपांतरित होती है? तो बुद्धि प्रज्ञा में तब रूपांतरित होती है जब मनुष्य का चिंतन व्यापक होता है और समस्त चराचर जगत जो उसकी सृष्टि में सम्मिलित हो जाता है। तो आंसर आपका इसमें सी पार्ट हो जाएगा। अब 80 से लेकर 100 तक क्वेश्चन जो है मैथ के हैं, आप लोग इसको करिएगा। अब प्रैक्टिस सेट नंबर 10 देखते हैं और इसमें हम देखेंगे पहला क्वेश्चन।
पहला क्वेश्चन मिलान करना है, मिलाते हैं। भारत शासन अधिनियम ये कब आया? भारत शासन अधिनियम 1935 में पारित हुआ था। क्रिप्स प्रस्ताव ये कब आया? ये 1942 में आया था। अगस्त प्रस्ताव ये कब आया? तो ये 1940 में आया था। बेबेल योजना 1945 में आया था। ठीक है, तो पहला का बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक वर्ष में स्वराज का नारा गांधी जी ने कब दिया? तो एक वर्ष में स्वराज का नारा जो है असहयोग आंदोलन के समय दिया गया था। आंसर बी पार्ट हो जाएगा। जब रॉलेट एक्ट पारित हुआ तो उस समय वायसराय कौन था? रॉलेट एक्ट जब पारित हुआ था तो वायसराय जो था उसका नाम था चेम्सफोर्ड। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित सत्याग्रहों में से किसका नेतृत्व महात्मा गांधी ने नहीं किया था इनमें से? तो भारत छोड़ो आंदोलन, सबने हो गया, बारदौली, खेड़ा, चार आंदोलन दिए गए हैं। अब इसमें अगर हम देखेंगे तो बारदौली का जो है आंदोलन था ये महात्मा गांधी के द्वारा नहीं किया गया था। इस आंदोलन को जो है सरदार वल्लभ भाई पटेल के द्वारा जो है ये किया गया था नेतृत्व। अगला प्रश्न, कलकत्ता में एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना 1784 में किसने किया था? तो ये किया गया था विलियम्स जोन्स के द्वारा। ठीक है, निम्नलिखित घटनाओं पर विचार करें और इस पर जो है कालानुक्रम अनुसार व्यवस्थित करना है। तो कन्नौज का युद्ध इसमें बताना है। कन्नौज का चौसा का युद्ध, तालीकोटा का युद्ध जो इसके बाद इसमें दिया गया है खानवा का युद्ध। कन्नौज का युद्ध जो है <clears throat> अगर हम बात करेंगे तो कब हुआ था? कन्नौज का युद्ध हुआ था 1540 में। ठीक है, चौसा का युद्ध की बात करेंगे ये कब हुआ था? चौसा का युद्ध हुआ था 1539 में। ठीक है, इसके बाद तालीकोटा का युद्ध कब हुआ था? तालीकोटा का युद्ध 1565 में हुआ था और खानवा का युद्ध हुआ था 1527 में। तो अब आप लोग इसको कालानुक्रम अनुसार मिला सकते हैं। आपको इसमें जब डेट पता होगा तभी इसको कर पाएंगे। ठीक है, तो सबसे पहले इसमें से कौन हुआ? सबसे पहले खानवा का युद्ध हुआ, फिर कौन हुआ, फिर इसके बाद हुआ चौसा का युद्ध, फिर क्या हुआ, फिर कन्नौज का युद्ध, इसके बाद में तालीकोटा का युद्ध। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कृष्णदेव राय के दरबार में अष्ट दिग्गज कौन थे? कृष्णदेव राय के दरबार में अष्ट दिग्गज जो थे 8 तेलुगु कवि थे। आंसर बी पार्ट हो जाएगा। किसने जो है इसमें राष्ट्रकूट साम्राज्य की नींव रखी थी इसमें निम्न में से? तो दंतिदुर्ग जो थे इन्होंने जो है राष्ट्रकूट साम्राज्य की नींव रखी थी। ठीक है, राष्ट्रकूट की स्थापना कब हुई? 736 ईस्वी में हुआ था। अगला प्रश्न, सूचियों को मिलान करना है। इनके नाम दिए गए हैं चंद्रगुप्त, बिंदुसार, अशोक और चाणक्य के। चंद्रगुप्त का और किस नाम से जाना जाता था? तो सेंड्रोकोटस भी कहा जाता था। बिंदुसार को किस अन्य नाम से? तो अमित्रघात कहा जाता था। अशोक को अन्य किस नाम से? तो पियदसी कहा गया है। चाणक्य को विष्णुगुप्त भी कहा गया। ठीक है, तो इस तरीके से इसका मिलान हो जाएगा। सत्यमेव जयते किस उपनिषद से लिया गया है? सत्यमेव जयते जो है ये मुंडको उपनिषद से लिया गया है। आंसर ए पार्ट हो जाएगा। ठीक है, काठमांडू किसकी राजधानी है? तो काठमांडू जो है नेपाल की राजधानी है। अगला प्रश्न, पृथ्वी का सर्वाधिक शुष्क क्षेत्र कौन सा है? पृथ्वी पर सर्वाधिक शुष्क क्षेत्र जो है वो अटाकामा मरुस्थल है। आंसर बी पार्ट हो जाएगा। ठीक है, भारत का सबसे बड़ा बॉक्साइट उत्पादक राज्य कौन सा है? बॉक्साइट किस राज्य में सबसे ज़्यादा भारत में होता है? तो उड़ीसा में होता है। आंसर ए पार्ट हो जाएगा। ठीक है, किस राज्य में मानस टाइगर रिजर्व है? मानस टाइगर रिजर्व की बात करेंगे तो असम राज्य में स्थित है।
LAC वास्तविक नियंत्रण रेखा भारत और किसके राज्य के किस देश के बीच है? तो LAC जो है ये भारत और चीन के मध्य है। आंसर बी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। भारत और पाकिस्तान के मध्य LOC है, लाइन ऑफ कंट्रोल। मीरा सेठ समिति का संबंध किससे था? तो मीरा सेठ संबंध इसका संबंध था हथकरघा क्षेत्र के विकास से। केंद्रीय बजट 2022-23 में प्राथमिक घाटा अनुमानित किया गया है किसमें? तो सकल घरेलू उत्पाद का 2.8% में, ठीक है। आयकर विभाग द्वारा जारी पैन कार्ड निम्न में से किस उद्देश्य के लिए प्रयोग नहीं किया जा सकता? तो पते का प्रमाण के लिए प्रयोग नहीं किया जाता, ठीक है। राष्ट्रीय विकास परिषद गठन जिस तिथि को हुआ वो थी क्या थी, कौन थी तिथि थी? तो 6 अगस्त 1952 तिथि थी। भारत में पहली पंचवर्षीय योजना का आधार क्या था? भारत में पहली पंचवर्षीय योजना का आधार था हेरोड डोमर मॉडल, ठीक है। आंसर ए पार्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस सभा में प्रथम महिला अध्यक्ष का नाम बताइए? तो प्रथम महिला अध्यक्ष के नाम की बात करें तो मीरा कुमार थी। भारतीय संविधान का जनक किसे कहा जाता है? तो भारतीय संविधान का जनक जो है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को कहा जाता है। राष्ट्रपति अपना इस्तीफा किससे संबोधित करता है, किससे संबोधित करता है? तो राष्ट्रपति जो है ये उपराष्ट्रपति को करता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, लोकसभा के पहले उपाध्यक्ष कौन थे? लोकसभा के पहले उपाध्यक्ष की बात कर रहा है तो एम अनंत शयनम आयंगर थे, ठीक है। भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद है जिसमें भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षक का उल्लेख है? तो इसमें अगर हम देखेंगे तो 148 अनुच्छेद में इसका उल्लेख किया गया है, ठीक है। इलेक्ट्रॉन का एंटी पार्टिकल क्या है? इलेक्ट्रॉन का एंटी पार्टिकल का नाम है पॉजिट्रॉन, ठीक है। वायुदाब को मापने को यंत्र को क्या कहा जाता है? तो वायुदाब जो है बैरोमीटर से मापा जाता है। आंसर इसमें हो जाएगा आपका बी पार्ट। सिरके का रासायनिक नाम पूछा गया है तो एसिटिक अम्ल होता है सिरके का रासायनिक नाम, ठीक है। मिलान करना इसमें से प्रकंद क्या क्या है और प्रकंद, बल्ब और कंद दिया गया है और इसमें कौन उदाहरण दिया गया है कि कौन कौन सा होता है, ठीक है। तो प्रकंद जो होता है वो अदरक होता है, बल्ब जो है ये बल्ब प्याज, प्याज जो है बल्ब का उदाहरण है, कंद जो है आलू का उदाहरण, आलू जो है कंद का उदाहरण। तो इस तरीके से आंसर हो जाएगा, ठीक है। कंद मीन्स ट्यूबर, ट्यूबर। तो ये बात है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगर मैं DPT का टीका निम्नलिखित किस प्रकार का होता है? तो DPT का टीका यानी कि डिप्थीरिया, काली खांसी और टिटनेस का टीका जो है नवजात शिशु को DPT vaccine नामक एक संयुक्त टीका लगाया जाता है, ठीक है। तो एक तरीके से एक प्रकार का एक संयुक्त टीका होता है। तो आंसर इसमें डी पार्ट हो जाएगा, संयुक्त टीका। ये बात हो गई। अब इसमें अगला क्वेश्चन देखते हैं, मनोरथ का सही संधि विच्छेद पूछा गया, क्या होगा? मनोरथ का सही संधि विच्छेद की बात कर रहा है तो मनोरथ का सही संधि विच्छेद होगा मनः प्लस रथ, ये विसर्ग संधि का उदाहरण है। आंसर इसका ए पार्ट हो जाएगा, ठीक है। नाक रगड़ना, इसका क्या अर्थ होता है? नाक रगड़ना का अर्थ होता है दीनता पूर्वक प्रार्थना करना। आंसर सी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। जिसके सिर पर चंद्र हो उसको एक शब्द में क्या कहेंगे? तो उसको एक शब्द में कहते हैं चंद्रशेखर। उत्कर्ष शब्द का विलोम क्या होता है? तो उत्कर्ष शब्द का विलोम अपकर्ष होता है। आग शब्द का पर्यायवाची क्या है? आग का पर्यायवाची की बात करेंगे तो वैश्वानर जो होता है वो आग का पर्यायवाची होता है, ठीक है। अब 41 से 45 गद्यांश को पढ़ के आंसर देना है। Who was मुरली, इस गद्यांश के अनुसार मुरली कौन है?
तो मुरली कौन था? तो आंसर इसका हो जाएगा अ वेंडर ऑफ स्वीट्स, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें अगर हम देखते हैं 42, तो who were his customers, ठीक है, who were his customers, उसके कौन कौन से कस्टमर थे? तो आंसर की बात करें तो the children, ठीक है। What time would he go to school, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो हो जाएगा at 9 in the morning, ठीक है, डी पार्ट इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न में देना है, बताना है give synonyms for the following words. Cordial का जो है हमें बताना है कि सिनोनिम्स क्या होगा, ठीक है। तो कॉर्डियल मीन्स तो हार्दिक, अब इसका मैत्रीपूर्ण, तो इसका सिनोनिम्स यानी कि पर्यायवाची बताना, तो पर्यायवाची क्या हो जाएगा? पर्यायवाची हो जाएगा इसका फ्रेंडली, ठीक है, फ्रेंडली पर्यायवाची हो जाएगा। एंटोनिम्स बताना यानी कि विलोम, कर्ट का विलोम बताना है। कर्ट मीन्स होता है अल्प या कम, ठीक है, तो कर्ट का विलोम हो जाएगा लाइट, ठीक है, क्या हो जाएगा? कर्ट का विलोम क्या हो जाएगा? पोलाइट, ठीक है, तो आंसर आपका सी पार्ट हो जाएगा पोलाइट। अब इसमें संबंध चुनना है, मोतियाबिंद का संबंध आंख से है, तो एक्जिमा का संबंध किससे होगा? एक्जिमा का संबंध जो है त्वचा से, त्वचा की बीमारी से होता है, तो आंसर इसमें त्वचा हो जाएगा, स्किन हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला प्रश्न है कि भारत के किस राज्य में इंटरनेशनल लिक्विड मिरर टेलीस्कोप स्थापित किया गया है? तो ये जो है स्थापित किया गया किस राज्य में स्थापित किया? तो उत्तराखंड के नैनीताल जिले में जो है स्थापित किया गया, तो आंसर बी पार्ट हो जाएगा। फरवरी 2022 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हैदराबाद में स्थापित स्टैचू ऑफ इक्वलिटी को राष्ट्र को समर्पित किया। स्टैचू ऑफ इक्वलिटी किस संत की प्रतिमा का नाम है? तो स्टैचू ऑफ इक्वलिटी जो है ये राष्ट्र को हैदराबाद में सब जो समर्पित किया गया है ये 11वीं सदी के महान दार्शनिक, चिंतक और भक्त संत श्री रामानुजाचार्य की है। सी पार्ट हो जाएगा। जून 2022 में हरियाणा में संपन्न खेलो इंडिया यूथ गेम 2021 में कौन राज्य पदक तालिका में पहले स्थान पर है? तो पहले स्थान पर कौन है? पहले तो पंचकुला हरियाणा में जो आयोजित हुआ है, तो इसमें कुल पदक 137 प्राप्त करके हरियाणा जो है पहले स्थान पर रहा है, तो आंसर इसमें डी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। मार्च 2022 में जारी भारत टीबी रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2021 में भारत देश में टीबी के मामले में कितने परसेंट की वृद्धि दर्ज की गई है? तो इसमें अगर देखा जाएगा 2022 में रिपोर्ट के अनुसार तो टीबी के मामले में 19% की वृद्धि दर्ज हुई है, तो आंसर सी पार्ट हो जाएगा 19%। फरवरी 2022 में किसे विश्वविद्यालय अनुदान आयोग का अध्यक्ष नियुक्त किया गया? तो कुलपति M Jagdish Kumar, professor M Jagdish Kumar को नियुक्त किया गया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, फरवरी 2022 में लॉन्च की गई केंद्रीय क्षेत्र की योजना स्माइल योजना के लिए सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय ने 2021-22 से 2025-26 तक की अवधि के लिए कितनी राशि का आवंटन किया है? तो स्माइल योजना को जो है 2025-26 तक की अवधि के लिए 365 करोड़ रुपए राशि का आवंटित किया है, तो आंसर डी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। मई जून 2022 में आयोजित 94 स्किल नेशनल स्पेलिंग बी प्रतियोगिता 2022 में जीत हासिल करने वाले भारतीय मूल की अमेरिकी छात्रा का नाम क्या है? तो उनका नाम क्या है ये बताना है, तो उनका नाम है हेरनी लोगन।
हैरनी लोगन ए पार्ट हो जाएगा, ठीक है। मार्च 2022 में तीसरे राष्ट्रीय जल पुरस्कार समारोह में उत्तर प्रदेश को सर्वश्रेष्ठ राज्य श्रेणी में कौन सा स्थान प्राप्त हुआ? तो उत्तर प्रदेश को सर्वश्रेष्ठ श्रेणी में राष्ट्रीय जल पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ राज्य की श्रेणी में पहला स्थान प्राप्त हुआ है, तो आंसर ए पार्ट हो जाएगा, ठीक है। मार्च 2022 में भारत अमेरिका सैन्य सहयोग समूह की 19वीं बैठक कहाँ संपन्न हुई? तो ये संपन्न हुई उत्तर प्रदेश के आगरा जिले में, आंसर ए पार्ट हो जाएगा। जुलाई 2021 में भारत में स्थित किस हड़प्पाकालीन स्थल को यूनेस्को ने विश्व धरोहर स्थल की सूची में शामिल किया है? तो गुजरात में स्थित हड़प्पाकालीन धौलावीरा को जो है, धौलावीरा जो है इसको शामिल किया गया यूनेस्को की श्रेणी में, तो आंसर सी पार्ट हो जाएगा। नॉर्वे की राजधानी क्या है? नॉर्वे की राजधानी की बात करें तो ओस्लो जो होता है नॉर्वे की राजधानी है। पन्नालाल घोष निम्नलिखित कौन सा वाद्य यंत्र बजाते थे? पन्नालाल घोष जो है बांसुरी वादक थे, तो आंसर ए पार्ट हो जाएगा। शंकर अंतर्राष्ट्रीय गुड़िया संग्रहालय कहाँ पर स्थित है? तो शंकर अंतर्राष्ट्रीय गुड़िया संग्रहालय नई दिल्ली में स्थित है, आंसर ए पार्ट हो जाएगा, ठीक है। निम्नलिखित में से पुस्तकों में से किस पुस्तक का लेखन वराह मिहिर ने किया है? तो वराह मिहिर जो है भारतीय गणितज्ञ एवं खगोल शास्त्री थे। इन्होंने बृहद संहिता, बृहद जातक, पंच सिद्धांत का आदि इनकी प्रमुख ग्रंथ है, तो इसमें बी पार्ट इनका जो है बृहद संहिता इनका आंसर हो जाएगा, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया की राजधानी का नाम क्या है? ऑस्ट्रेलिया की राजधानी का नाम है कोपेनहेगन, सॉरी ऑस्ट्रेलिया की राजधानी का नाम कैनबरा है, आंसर बी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। तमिलनाडु की संसदीय सीटों की संख्या कितनी है? तमिलनाडु में 18 संख्या है टोटल, आंसर सी पार्ट हो जाएगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने प्रतिवर्ष वीर बाल दिवस कब मनाने की घोषणा की है? तो 9 जनवरी 2022 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गुरु गोविंद सिंह के प्रकाश वर्ष के अवसर पर साहिबजादा जोरावर सिंह जी की और साहिबजादा फतेह सिंह जी के शहादत की स्मृति में 26 दिसंबर को वीर बाल दिवस मनाने की घोषणा की है, ठीक है। 9 जनवरी को घोषणा किया गया लेकिन 26 दिसंबर को मनाया जाएगा। पुस्तक 400 डेज इसके लेखक कौन है? तो 400 डेज के लेखक हैं चेतन भगत। ऑस्ट्रेलियन ओपन 2022 के पुरुष एकल का खिताब किसके द्वारा जीता गया? तो ये जीता गया है ऑस्ट्रेलियन ओपन पुरुष एकल का खिताब स्पेन के राफेल नडाल ने जीता है, आंसर डी पार्ट जाएगा राफेल नडाल। जून 2022 में विश्व कार्य शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ पर किया गया? तो विश्व कार्य शिखर सम्मेलन का आयोजन जो है अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन द्वारा जिनेवा में किया गया, तो आंसर डी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। अब गद्यांश को पढ़ के आंसर देना है। प्रणाम जो है किसका प्रतीक है? प्रणाम जो है ये प्रतीक होता है आत्मीयता का प्रतीक होता है, आंसर बी पार्ट हो जाएगा। प्रणाम करने वाले को किसकी प्राप्ति होती है? प्रणाम करने वाले को जो है विद्या की प्राप्ति होती है, आंसर ए पार्ट हो जाएगा, ठीक है। बालक मार्कंडेय को चिरंजीवी होने का वरदान किसने दिया था? बालक मार्कंडेय को चिरंजीवी होने का वरदान सप्त ऋषियों ने दिया था, तो आंसर सी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। सज्जनों और गुरुजनों के सम्मुख झुकने से क्या तात्पर्य है? तो इसमें अगर हम देखेंगे तो झुकने से तात्पर्य कि अहंकार की समाप्ति, ठीक है, अहंकार की समाप्ति, आंसर डी पार्ट हो जाएगा। जीवन रूपी क्षेत्र में आशीर्वाद का अन्न उगाने का बीज मंत्र है, तो जीवन रूपी क्षेत्र में आशीर्वाद का अन्न उगाने का बीज मंत्र क्या है? प्रणाम है, आंसर बी पार्ट हो जाएगा। अब इसके बाद नेक्स्ट भी गद्यांश उसको भी पढ़कर देना है आंसर। लड़की के सवाल पूछने पर छात्र हंस पड़े क्योंकि लड़की, क्योंकि लड़की खेल नहीं सकती थी। तो आंसर आपका क्या हो जाएगा? डी पार्ट, ठीक है। आपके विचार से लड़की को सफलता की सबसे बड़ी प्रेरणा किसने दिया? तो लड़की को सफलता की सबसे बड़ी प्रेरणा उसकी माँ ने दिया था। शिक्षक के उत्तर से किसके बारे में धारणा बनती है कि वो, शिक्षक के उत्तर से उसके बारे में धारणा बनती है कि वो एक कठोर था, ठीक है। वो क्या था? वो कठोर था। आंसर ए पार्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन अगर इसमें हम देखें तो लड़की के अनुसार सब कुछ संभव यदि हो, यदि क्या हो तो सब कुछ संभव है। तो अगर इसमें हम देखेंगे तो इसका आंसर हो जाएगा कि लड़की के अनुसार सब कुछ संभव यदि सच्ची लगन और ऊंचा इरादा हो तो सब कुछ संभव है, ठीक है। आंसर डी पार्ट हो जाएगा। गद्यांश में निहित प्रमुख संदेश क्या है? तो गद्यांश में निहित प्रमुख संदेश है कि सफलता के लिए लगन और परिश्रम क्या है, आवश्यक होता है। सफलता के लिए लगन और परिश्रम आवश्यक है, यह मुख्य संदेश होता है। अब 80 से लेकर 100 तक क्वेश्चन इसमें क्या दिया गया है कि मैथ का, जो आप लोग कर दीजिएगा, इसका PDF में प्रोवाइड करा दूंगा, आप लोग PDF इसको डाउनलोड करके देख कर सकते हैं, ठीक है। PDF आप gk prince academy नाम से जब टेलीग्राम पर सर्च करेंगे चैनल को तो वहाँ आप उसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ऐड हो जाएगा, ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ पर आपको क्या है इसका PDF मिल जाएगा, ठीक है। इसके बाद आज क्या था ओवरऑल वीडियो जिसमें हम लोगों ने टोटल Practice Set जो है 10 Practice Set सॉल्व किया, ठीक है। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, साथ में अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, नमस्कार।